हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज हम लोग admission of a partner का वन शॉट देखेंगे class 12 board examination के लिए, अगर आप फिर प्री बोर्ड है आपका उसके लिए। मैं इस पूरे के पूरे वन शॉट के अंदर एडमिशन को शुरू से लेकर एंड तक हर एक छोटे से छोटा टॉपिक, चाहे वो क्लास थ्योरी हो, चाहे वो क्लास adjustment of capital हो, बैलेंस शीट तक भी कराऊंगा, hidden goodwill, new profit sharing ratio, सारी की सारी जनरल एंट्री हम A to Z हर एक चीज इन डेप्थ में, डिटेल में अच्छे से रिवीजन करेंगे, जिसके चलते वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, बट आप सपोर्ट करना टिल एग्जामिनेशन तक। नोटबुक लेके बैठो और अप्रॉक्सीमेटली दो घंटे का समय लगेगा और मैं कोशिश करूंगा उससे भी पहले आपका पूरा का पूरा वन शॉट अच्छे से करा दूं आपकी एक ही वीडियो में। Admission of a partner में बोर्ड में चाहे कैसा भी क्वेश्चन आए, कैसा भी पॉइंट आए, वो सारा का सारा हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ओके, तो A to Z class end तक अच्छे से नोट करना, one shot admission of a partner. सबसे पहले बात करें मीनिंग, एडमिशन की मीनिंग क्या है। देखो class section 31 of Indian partnership act 1932 कहता है कि अगर तुम किसी भी पार्टनर को बिजनेस में एडमिट करना चाहते हो, किसी भी पार्टनर को क्लास एडमिट करना चाहते हो, तो तुम्हें 100% कंसेंट चाहिए होगा बाकी सारे पार्टनर से, तभी तुम किसी भी नए पार्टनर को बिजनेस में एडमिट कर सकते हो। लाइक अगर 40 पार्टनर है तो 39 पार्टनर अगर हाँ बोले, एक मना कर देगा तो कोई इकतालीसवां पार्टनर बिजनेस में एडमिट नहीं हो पाएगा, right. So if it is so agree in the partnership deed, कोई डीड में लिखा है तो, या in the absence of deed all the partners agree to admit a new partner. देखो अगर डीड में लिखा है तो एडमिट हो जाएगा, डीड में नहीं लिखा तो सबके सब हाँ बोलेंगे, तभी कोई नया पार्टनर एडमिट होगा। न्यू पार्टनर को एडमिट करने का एक ही रीजन होता है क्लास, एक्सटेंशन ऑफ कैपिटल। इनको पैसों की जरूरत है, ये लोन क्यों लें, ये सीधे क्लास एक नए पार्टनर को एडमिट करेंगे, उसे प्रॉफिट का शेयर देंगे और उससे क्लास एक अच्छा खासा अमाउंट मंगवा लेंगे, जिसको हम लोग कैपिटल और गुडविल बोलते हैं। नया पार्टनर जब भी आता है तो दो चीजें लेके आता है, एक अपने हिस्से की कैपिटल, एक गुडविल। बने बनाए बिजनेस में वो आ रहा है तो उसे पहले दिन से मुनाफा होगा, यानी कि हमारे गुडविल का वो पहले दिन से लाभ उठाएगा, तो उसे उसका हिस्सा देना पड़ेगा, उसको बोलते हैं premium for goodwill. He will bring his share of capital for the asset और his share of profit, he will bring premium for goodwill. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से क्लास ट्रिकी क्वेश्चन पूछ लेता है वन मार्क में। He will bring his share of capital, अपने हिस्से की कैपिटल आएगा फॉर एसेट। तो बिजनेस में जितने भी एसेट्स हैं वो बाकी दो पार्टनर ने जोड़ा है, उसने तो जोड़ा नहीं होता, था ही नहीं होता, अब आ रहा है, तो उसे क्लास कैपिटल लेके आना पड़ेगा। और क्योंकि पुराने पार्टनर उसको कुछ ना कुछ प्रॉफिट का हिस्सा दे रहे हैं, पुराने पार्टनर सेक्रीफाइस करेंगे तभी कोई नया पार्टनर आ पाएगा। मैं और मेरा दोस्त एक पिज्जा मंगा के खा रहे हैं, एक नया दोस्त और आ गया, बीच में आ गया, बीच में टपक पड़ा, तो भैया उसे पिज्जा देना पड़ेगा, तो हम दोनों सेक्रीफाइस करेंगे। तो पुराने पार्टनर सेक्रीफाइस करते हैं तभी कोई नया पार्टनर आता है, तो वो कैपिटल लेके आता है एसेट के लिए और प्रॉफिट लेके आता है क्लास अपने हिस्से के, प्रॉफिट जो उसको मिलेगा उसके लिए क्लास वो अपने हिस्से की गुडविल को लेकर आएगा। ध्यान रखना, असेट पाने के लिए कैपिटल, प्रॉफिट पाने के लिए गुडविल, ये ध्यान रखना, ठीक है।
और जो भी नया पार्टनर गुडविल लेके आता है पुराने पार्टनर क्लास, उसको सैक्रिफाइसिंग रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। किस रेशियो में? सैक्रिफाइसिंग। कई बार क्वेश्चन पूछता है कि जो भी नया पार्टनर लेके आ रहा है गुडविल, पुराने पार्टनर से किस रेशियो में बांटेंगे? सैक्रिफाइसिंग पार्ट, सैक्रिफाइसिंग रेशियो में। ओके, तो ये कुछ बेसिक बातें थी। बाकी सैक्रिफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला आपको पता है, old ratio minus new ratio. आप हमेशा ध्यान रखना, पुराने पार्टनर हमेशा सेक्रीफाइस करते हैं तभी नया पार्टनर आएगा। बाकी रीवैल्यूएशन अकाउंट हमने सीख लिया था पिछली क्लास में, आज भी हम क्वेश्चन बनाएंगे। तो रीवैल्यूएशन गेन जो है वो ओल्ड रेशियो में बटेगा और ओल्ड पार्टनर्स में बटेगा। और जितने भी डिस्ट्रीब्यूबल आइटम है, ध्यान रखना, general reserve, P and L, W C R, I F R, goodwill, advertisement suspense, P and L का डेबिट बैलेंस, जितने भी सात के सात, सात आइटम, मैंने आपसे कहा था ना बैलेंस शीट में सात आइटम, चार यहाँ पे, तीन यहाँ पे, ये पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में अपोजिट साइड डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, तो इसमें भी डिस्ट्रीब्यूट होगा ओल्ड रेशियो में। चलो खैर, ये तो क्लास पूरे चैप्टर की बात हो गई। अब लाइन बाय लाइन पहले कॉन्सेप्ट से शुरू करते हैं। सबसे पहले calculation of new ratio and sacrificing ratio. पहले पार्टनर ए और बी थी, बी थे, अब उनकी पुरानी partnership खत्म हो गई और एक नई partnership बन गई ए, बी और सी के बीच में। तो ए बी सी की जो रेशियो होगी उस रेशियो को हम लोग क्या बोलते हैं क्लास? न्यू रेशियो। और ए और बी जो सेक्रीफाइस करेंगे उस रेशियो को हम लोग क्या बोलते हैं? सैक्रिफाइसिंग रेशियो। जिसका फॉर्मूला होता है old ratio minus new ratio. अब हमारे पास एक क्वेश्चन है और हम लोग बिल्कुल बेसिक से एक करके सारे क्वेश्चंस बनाएंगे हर एक टाइप के केस के। सबसे पहला क्वेश्चन, ए और बी पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो फाइव रेशियो थ्री है। अच्छा एक बात और आप लिख लो नोट में हमेशा, in simple case, in simple case, जो सिंपल केस होता है ना, सिंपल केस, देखो तीन तरह के केस होते हैं। सबसे पहला सिंपल केस, दूसरा अक्वायर केस, ठीक है, अक्वायर को टेक्स भी बोल देते हैं, टेक्स केस, और तीसरा होता है सरेंडर केस, और सरेंडर को बोलते हैं गिब्स केस, ठीक है। तो जो सिंपल केस होता है वो पता कैसे चलेगा आपको सिंपल है? ए बी की रेशियो दे रखी होगी, नया पार्टनर कितने के लिए आ रहा है, बस इतना ही दिया होगा और कुछ भी नहीं दिया होगा, तो समझ जाना वो सिंपल केस है। In simple case old ratio is always equal to sacrificing ratio, ये हमेशा होगा सिंपल केस के अंदर, ये नॉर्मल केस के अंदर ओल्ड रेशियो हमेशा सैक्रिफाइसिंग के बराबर होगा। अक्वायर केस का मतलब क्या होता है क्लास की जो नया पार्टनर है वो पुराने पार्टनर से ले रहा होता है अक्वायर, इसमें हमेशा लिखा होगा फ्रॉम हिज, और सरेंडर मतलब पुराने पार्टनर नए पार्टनर को दे रहे हैं, तो इसमें भी क्लास हमेशा क्या लिखा होगा ऑफ हिज, इसमें होगा क्लास फ्रॉम हिज मल्टीप्लाई और माइनस, सॉरी इसमें फ्रॉम हिज मतलब माइनस, ऑफ हिज मतलब पहले मल्टीप्लाई फिर माइनस। खैर इन सब का कोई रोल नहीं है, सारी कहानी लैंग्वेज की है, क्वेश्चन की भाषा कैसी है, तो एक एक करके सारे केस समझते हैं। बस आप ध्यान रखना सिंपल केस के अंदर जो ओल्ड रेशियो है वो सैक्रिफाइसिंग रेशियो के बराबर होता है। अच्छा कई बार बच्चे पूछते हैं क्या माइनर बिजनेस में एडमिट हो सकता है? नो, एक ही कंडीशन पे माइनर बिजनेस में एडमिट हो सकता है for the benefit of partnership. अगर partnership के बेनिफिट के लिए माइनर को एडमिट करना पड़े तो ही आप माइनर को एडमिट कर सकते हो, अदरवाइज माइनर बिजनेस में एडमिट नहीं हो सकता। माइनर वो जो नाबालिग है, यानी जो अठारह साल से कम उम्र का बच्चा है, राइट।
अब चलो एक क्वेश्चन देखते हैं। ए और बी पार्टनर्स इनकी ratio five ratio three, five by eight, three by eight, ठीक है। ए और बी दो पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो है फाइव बाई एट और थ्री बाई एट। अब इन्होंने क्या किया क्लास, सी को एडमिट किया वन फोर्थ शेयर के लिए, सी को एडमिट किया कितने के लिए, वन फोर्थ शेयर के लिए, और बस कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। तो ये सिंपल केस है और इस सिंपल केस में जो ओल्ड रेशियो है वही same to same sacrificing ratio हो जाएगा। अदरवाइज आप ओल्ड माइनस न्यू करके देख लेना और कमेंट में मुझे बताना क्या आपका सेक्रीफाइसिंग रेशियो फाइव रेशियो थ्री आ रहा है या नहीं आ रहा। अब इस सिचुएशन में हम क्या करते हैं, पूरे फर्म की प्रॉफिट को वन मान लेते हैं। सिंपल केस में पूरे फर्म की प्रॉफिट को वन मान लेते हैं, उसमें से नए पार्टनर का हिस्सा घटा दो, मतलब पूरे बिजनेस ने तीनों ने मिलके जो कमाया, तीनों ने एक साल काम किया, जो मिलके कमाया उसको हमने वन मान लिया। जो नया पार्टनर है आपने उसको पेमेंट कर दिया भाई ठीक है तू ले ले वन बाई फोर, तो कितना बचेगा क्लास, थ्री बाई फोर। या आप एलसीएम लेके निकालोगे थ्री बाई फोर। तो ये जो थ्री बाई फोर है ये किसका हो गया क्लास, ए का और बी का। आपने पूरे फर्म की प्रॉफिट को वन माना, उसमें से सी का हिस्सा निकाल दिया, तो जो बचा वो ए और बी का है। तो ए को कितना मिलेगा क्लास, इस थ्री बाई फोर का ए का हिस्सा है फाइव बाई एट, बी का, बी को मिलेगा इस थ्री बाई फोर का थ्री बाई एट, और सी का जो हिस्सा है वो है वन बाई फोर। तो ये fifteen upon thirty two, nine upon thirty two, और इसको हम थर्टी टू कैसे करेंगे, एट एट, ये eight upon thirty two. So ratio will be fifteen ratio nine ratio eight. ये आपका क्लास आ गया न्यू रेशियो। तो ये है क्लास आपका ओल्ड रेशियो और ये है आपका न्यू रेशियो, ठीक है, ओल्ड रेशियो और न्यू रेशियो। आगे बात समझ। तो इस तरीके से अगर तुम्हें सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालना हो, तुम घर पे निकाल के देखना और मुझे कमेंट में जरूर बताना, बाकी बच्चों को भी क्लियर हो जाएगा क्या ये फाइव रेशियो थ्री ही आ रहा है। और सिंपल केस के अंदर हमेशा जो ओल्ड रेशियो है वही सेक्रीफाइसिंग रेशियो के बराबर होगा, but is only and only simple case के अंदर ही होगा। In simple case old ratio is always equal to sacrificing ratio. अब थोड़ा सा और क्वेश्चन पे आते हैं और इस क्वेश्चन को अच्छे से देखते हैं क्या है। ये बहुत अच्छा पॉइंट है और सिर्फ लैंग्वेज आपको पढ़नी है, लैंग्वेज आपको समझना है, आराम से आप क्वेश्चन बना लोगे। आओ मेरे साथ पढ़ो, क्वेश्चन को अच्छे से रीड करना, ठीक है। भारती और आस्था दो पार्टनर्स हैं, भारती और आस्था दो पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो है three ratio two, three by five, two by five. इन्होंने दिनकर को एडमिट किया वन फिफ्थ शेयर के लिए, दिनकर को एडमिट किया कितने के लिए, वन फिफ्थ शेयर के लिए, on the future profits which he got equally from Bharat, Bharti and Aastha. मेरी बात समझना, दिनकर अपना हिस्सा भारती और आस्था से बराबर बराबर ले लेती है। तो आप मुझे बताओ, दिनकर का हिस्सा वन बाई फाइव है, वो भारती और आस्था से बराबर बराबर ले लेती है, तो वन बाई फाइव का आधा यानी कि वन बाई टू और वन बाई फाइव का आधा यानी आप सबको पता है वन बाई फाइव के दो टुकड़े करेंगे, दो क्लास पार्ट करेंगे तो one by ten, one by ten आएगा। तो भारती के पास था कितना पहले, थ्री बाई फाइव था। देखो ऑफ हिज यानी कि दिनकर अपना हिस्से का दो टुकड़े कर रहा है, तो आप समझ रहे हो ना कहानी की जो लैंग्वेज है भैया, वन बाई फाइव के दो हिस्से कितने होंगे, one by ten, one by ten. तो वन बाई टेन इससे घटा दो भारती से, आस्था का था टू बाई फाइव, उससे घटा दो वन बाई टेन, दिनकर का तो है ही वन बाई फाइव। अब हम इसका क्लास, अ, एलसीएम लेंगे तो ये आएगा टेन, ये आएगा सिक्स माइनस वन, ये आएगा फाइव अपॉन टेन, इसका एलसीएम भी टेन आएगा, फाइव टू जा ten, four minus one three by eight. अब इसके नीचे टेन है, इसके नीचे टेन है, इसके नीचे फाइव है, तो रेशियो कैसे बनेगा, डिनोमिनेटर को बराबर कर दो, तो सबके नीचे टेन आ गया। डिनोमिनेटर को बराबर करने के लिए हम ऊपर और नीचे सेम नंबर से <clears throat> मल्टीप्लाई करते हैं। डिनोमिनेटर बराबर करने के लिए सेम नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। So new ratio will be five ratio three ratio two, तो ये आ गया आपका न्यू रेशियो। अब जरा मैं तुम्हें शॉर्टकट बताता हूँ कि तुम सैक्रिफाइसिंग रेशियो कैसे निकालोगे। देखो, अगर दिनकर अपना हिस्सा दोनों से इक्वली ले रहा है one by ten, one by ten, तो सैक्रिफाइसिंग रेशियो जो होगा वो वन रेशियो वन ही होगा। भाई सीधी सी बात है, अगर नया पार्टनर पुराने पार्टनर से बराबर बराबर ले रहा है, इसका तो यही मतलब हुआ ना कि पुराने पार्टनर बराबर बराबर सैक्रिफाइस कर रहे हैं। So sacrificing ratio will be equal. Next question, अब यहां पे देखते हैं क्लास क्या क्वेश्चन है और ध्यान समझना क्या है। करीम और रहमान दो पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो थ्री रेशियो टू, नवल को एडमिट किया गया और न्यू रेशियो जो है आपको दे रखी है, आपको सैक्रिफाइसिंग रेशियो निकालना है। So sacrificing ratio is equal to old ratio minus new ratio, और सैक्रिफाइस हमेशा पुराने पार्टनर करेंगे, यानी कि सैक्रिफाइस जो करेंगे हमेशा पुराने पार्टनर करेंगे। तो ओल्ड कितना है क्लास थ्री बाई फाइव और two by five minus new कितना है क्लास यहाँ पे चार तीन सात आठ नौ, तो फोर बाई नाइन और थ्री बाई नाइन, तो ये आया class, uh, forty five, nine three twenty seven और five four twenty seven upon forty five, ये आ गया फोर्टी फाइव, नाइन टू जो एटीन माइनस फिफ्टीन, ये आ गया three upon forty five. So sacrificing ratio will be seven ratio three. तो कभी भी, कभी भी तुम्हें अगर न्यू रेशियो दे रखा है तो तुम सैक्रिफाइसिंग रेशियो निकालोगे by using formula old ratio minus new ratio, तुम्हारा सैक्रिफाइसिंग रेशियो आसानी से आ जाएगा। ओके, तो इस तरीके से तुम्हें तीनों के तीनों क्वेश्चन को वन टू थ्री अच्छे से बना लेना है, राइट, बेसिक बेसिक चीजें। चलो अब हम बात करें क्लास, एक और क्वेश्चन है और यहाँ पे ये रेशियो वाला क्वेश्चन है, मतलब आपको एमसीक्यू दे रखा है बिकॉज एग्जामिनेशन में कुछ एमसीक्यू भी आएंगे, ट्वेंटी एमसीक्यू लगभग आएंगे। तो मैंने हर एक चैप्टर में आप देख रहे हो कि मैं एमसीक्यू भी डाल रहा हूँ जो मुझे लग रहा है अच्छा एमसीक्यू है। ए बी पार्टनर्स है, अब मैं तुम्हें शॉर्टकट भी दिखाऊँ कैसे करना है बिकॉज सीयूईटी में भी तुम्हारी वो हेल्प करेगा सीयूईटी में। ए बी पार्टनर्स है, इनकी रेशियो है फोर रेशियो थ्री, इन्होंने कृपा को एडमिट कर लिया एज ए न्यू पार्टनर। ध्यान समझना, इन्होंने कृपा को एक नया पार्टनर एडमिट कर लिया। कृपा साठ हजार प्रीमियम फॉर गुडविल लेके आती है, जो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है ए और बी में चालीस और बीस। कैलकुलेट सैक्रिफाइसिंग रेशियो। देखो ये मैं तुम्हें आगे बताऊंगा जब हम एंट्री की बात करेंगे, बट कोई भी नया पार्टनर जो गुडविल लेके आता है कोई भी नया पार्टनर जो गुडविल लेके आता है ना, वो रिमेनिंग पार्टनर में बढ़ जाता है सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। तो ए को कितना है क्लास 40 और बी को 20, वो इतना, मतलब नया पार्टनर 60,000 लेके आ रहा है अपने हिस्से की गुडविल, जो 40 और 20 पुराने पार्टनर में चला जाएगा। तो अगर आप इसका रेशियो बनाओगे तो टू रेशियो वन ही क्लास आपका आ जाएगा सेक्रीफाइसिंग रेशियो। टू रेशियो वन को हम लोग क्लास फोर रेशियो टू भी कह देते हैं। सो ए ऑप्शन करेक्ट है, टू रेशियो वन यानी कि फोर रेशियो टू। तो नया पार्टनर, अच्छा अगर इसी क्वेश्चन में, इसी क्वेश्चन में तुमको बोले कि न्यू रेशियो निकालो, तो तुम कैसे निकालोगे इसी क्वेश्चन में न्यू रेशियो? तो नए पार्टनर का जो भी हिस्सा होगा, नया पार्टनर कितने के लिए आ रहा है यहाँ पे गिवन नहीं है, लिखा है क्या दे एडमिट कृपा से न्यू पार्टनर, हाँ नया पार्टनर गिवन नहीं है, मान लो कितने के लिए भी आ रहा होगा, वन फोर्थ वन फाइव जो भी है, इसके दो हिस्से कर देना, टू बाई थ्री और one by three. Two by three घटा देना ए से, वन बाई थ्री घटा देना बी से, जो भी कैलकुलेट करके आएगा घटा देना, और नए पार्टनर का तो हिस्सा पता ही है। तो इस तरीके से आपका क्लास तीनों का न्यू रेशियो निकल आएगा। जैसे उसमें था बराबर बराबर बांट दिया, इसमें टू रेशियो वन में बांटा है, सेक्रीफाइसिंग रेशियो टू रेशियो वन आ गया, सिंपल। तो इसका जो भी हिस्सा होगा नए पार्टनर का, उसका टू बाई थ्री, उसका वन बाई थ्री, जो फिगर आएगा टू बाई थ्री यहाँ से, वन बाई थ्री यहाँ से हटा देना, जो निकल कर आएगा कैलकुलेट करके, राइट। तो इसका तो ए ऑप्शन करेक्ट है। अब हम चलते हैं एंट्रीज पे। नई रेशियो हम लोगों ने क्लियर कर लिया। सरेंडर वाले केस में क्या होता है, सरेंडर वाले केस में मैं आपको थोड़ा सा आइडिया देता हूँ क्या होता है सरेंडर वाले केस में। अगर मैं तुमसे बोलूँ ए बी दो पार्टनर है, इनकी रेशियो थ्री रेशियो टू और three by five two by five. A surrender one fifth of his share in favour of C, मान लेते हैं ए ने वन फिफ्थ दे दिया, B surrender one, one fourth, B surrender और one fourth of his share, B ने अपने हिस्से का one fourth of his share in favour of C, A ने one fifth of his share in favour of C, A ने अपने हिस्से का, ए ने अपने हिस्से का वन बाई फाइव दे दिया सी को, और बी ने अपने हिस्से का वन बाई फोर दे दिया सी को। तो अब हम निकालें कैसे कि ए का था कितना, ए का था थ्री बाई फाइव, उसने one by five which is three by twenty five ये दे दिया सी को, ठीक है। बी के पास कितना था टू बाई फाइव, उसका one by four which is two by twenty ये दे दिया क्लास सी को। तो सी के पास थ्री बाई ट्वेंटी फाइव आया ए से, टू बाई ट्वेंटी आया बी से। देखो यहाँ पे सरेंडर केस है, तो सरेंडर गिफ्ट्स में ऑफ हिज लिखा रहता है, ऑफ हिज। तो ऑफ हिज का मतलब क्या, आप मल्टीप्लाई करोगे कि भाई कितना दे रहा है। तो ए दे रहा है थ्री बाई ट्वेंटी फाइव, बी दे रहा है टू बाई। अगर आप इनको, इनका रेशियो बनाओगे डिनोमिनेटर को बराबर करने के बाद, और मुझे बताना क्या आएगा इसका सेक्रीफाइसिंग रेशियो, इनको सौ सौ बना लेना डिनोमिनेटर, फिर जो भी न्यूमरेटर में आएगा, जो भी न्यूमरेटर में आएगा क्लास, वो आपका पूरा का पूरा सेक्रीफाइसिंग रेशियो होगा, ठीक है। अच्छा, तो ये आप देख लो कितना है, पच्चीस और बीस का एलसीएम सौ आएगा, पच्चीस चौके सौ, चार तीन बारह, बीस पंच दस, तो ये कितना क्लास, बीस इंटू पाँच, पाँच दूनी दस, बाईस अपॉन सौ, ये आ गया बाईस अपॉन सौ, तो ये नए पार्टनर का शेयर आ गया twenty two upon hundred, right. अच्छा, अगर मैं बोलूं कि ए के पास अब बचा कितना, तो ए के पास पहले था कितना, थ्री बाई फाइव, कितना दे दिया, थ्री बाई ट्वेंटी फाइव। बी के पास कितना था, टू बाई फाइव, कितना दे दिया, टू बाई ट्वेंटी। सी के पास कितना था क्लास, सी के पास है बाईस अपॉन सौ, सी के पास है बाईस अपॉन सौ, राइट। तो ये हो गया क्लास आपका पच्चीस, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन माइनस थ्री, ये आएगा class twelve upon twenty five. और ये क्लास आएगा आपका ट्वेंटी, फाइव फोर जा twenty, eight minus two, six upon twenty. इसकी जो सौ है ही, अब देखो सबके नीचे सौ बना देते हैं, तो यहाँ बीस है, ट्वेंटी है, इसको सौ बनाने के लिए करोगे फाइव से मल्टीप्लाई फाइव से डिवाइड, तो थर्टी अपॉन हंड्रेड। और इसको भी क्या करोगे चार से, यहाँ पे पच्चीस है ना, ट्वेंटी फाइव है, तो इसको फोर से करना पड़ेगा मल्टीप्लाई, तो ये आएगा forty eight upon hundred. So new ratio will be forty eight, thirty और ये ट्वेंटी टू। और इसे काट सकते हो, आई थिंक ये दो के पहाड़े से कट जाएगा, तो ये आएगा ट्वेंटी फोर, फिफ्टीन और इलेवन। तो ये आ गया क्लास आपका न्यू रेशियो, डन। तो इस तरीके से क्लास आप न्यू रेशियो इजीली कैलकुलेट कर लोगे सरेंडर वाले केस में। तो सरेंडर में लिखा होता है ऑफ हिज शेयर और उसका दिया हुआ नहीं रहता, तो जितना इसने दिया, जितना इसने दिया उतना ही तो आएगा उसके पास। तो ये आपका सी का पता चल गया। और ए ने अगर इतना दे दिया है तो ए से उतना घटा दो, बी ने इतना दे दिया इतना घटा दो। और लिखा रहेगा फ्रॉम हिज शेयर, अगर लिखा रहता ना कि जो ए है, ए है one fifth from his share, of his की जगह फ्रॉम हिज लिखा होता तो मैं डायरेक्ट माइनस करता, ये मल्टीप्लाई वाला स्टेप हटा के सीधा वन बाई फाइव यहाँ से माइनस करता ए से, बी से वन बाई फोर माइनस कर देता, और इस वन बाई फाइव और वन बाई फोर को जोड़ के मैं सी का हिस्सा निकाल लेता, अगर वो फ्रॉम हिज लिखा होता। तो अब हमेशा ध्यान रखना ऑफ हिज में मल्टीप्लाई फिर माइनस, और फ्रॉम हिज के अंदर डायरेक्ट माइनस, ये बातें आपको ध्यान रखनी है वो भी अच्छे से, ओके। चलो तो अब हम आते हैं क्लास जनरल एंट्रीज पे और गुडविल के ट्रीटमेंट पे। बहुत अच्छे से समझना क्लास जनरल एंट्री और ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, बिकॉज यही इस पूरे चैप्टर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एंट्रीज आती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्लास हम एंट्रीज की बात कर लेते हैं, बहुत अच्छे से क्लास एंट्री समझ लेते हैं। जर्नल, देखो कोई भी नया पार्टनर आएगा तो बिजनेस में सबसे पहले क्या लेके आएगा, कैपिटल। तो नया पार्टनर अगर बिजनेस में आता है तो कैपिटल लेके आएगा, तो एंट्री होगी बैंक अकाउंट डेबिट। मैं मान लेता हूं कि ए और बी जो है वो ओल्ड है और सी जो है वो क्लास न्यू है, और सेक्रीफाइसिंग रेशियो जो है वन रेशियो वन है और ओल्ड रेशियो जो है वो भी वन रेशियो वन। मैं मान लेता हूं अपने आ, सही कैलकुलेशन के लिए कि ओल्ड और सेक्रीफाइसिंग रेशियो दोनों बराबर है, वन रेशियो वन, हम ऐसा अज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। अब सुनो, पहली एंट्री, नया पार्टनर आएगा कैपिटल लेके आएगा, तो bank account debit to C's capital account. अब नया पार्टनर जब गुडविल लेके आएगा तो भी तो बैंक में पैसा आएगा, Bank account debit to premium for goodwill. तो जो गुडविल का हिस्सा नया पार्टनर लेकर आएगा उसकी एंट्री होगी प्रीमियम फॉर गुडविल। तो bank account debit to premium for goodwill. आप एंट्री साथ साथ याद कर लेना, हो सके नोटबुक में लिख लेना, और हिम्मत मत हारना, एंड तक मैं खड़े होकर पढ़ाऊंगा तुमको बिना एनी ब्रेक के, और आप भी एंड तक बिना ब्रेक के पूरा पढ़ोगे, ठीक है। अगर आपको ब्रेक लेना है तो वीडियो पॉज करके 10 मिनट ब्रेक ले लेना, बट फिर उसके बाद कंटिन्यू करना पूरा। मैं तुम्हारे लिए खड़े होकर पूरा का पूरा यहाँ पे क्लास, या आधी रात से भी ज़्यादा टाइम हो रहा है मैं शूट कर रहा हूँ, तो आप थोड़ा सा इतना तो कोऑपरेट करोगे कि यार सर की मेहनत बेकार ना जाए, और मैं तुम्हारे लिए ही कर रहा हूँ सारा कुछ, सो that तुम्हें एक एक चीज़ समझ आए, और मैं इन डेप्थ में डिटेल में सारी एंट्री अच्छे से लिखवा के कर रहा हूँ। तब भी कोई दिक्कत हो मुझे बताना, मैं और भी आगे वन शॉट लेके आऊँगा before board exam, final examination से पहले। वो एक अलग लेवल का ही होगा, क्वेश्चन अलग होंगे, पैटर्न अलग होगा। Bank to C's capital, bank to premium. और जैसे ही नया पार्टनर गुडविल लेके आएगा, पुराने पार्टनर इसे डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। जैसे ही नया पार्टनर गुडविल लेके आएगा ना, ध्यान रखना, कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, डिस्ट्रीब्यूट की एंट्री कभी कहता नहीं है। तुमने देखा नया पार्टनर ला रहा है गुडविल, तो तुरंत डिस्ट्रीब्यूट कर देना, और डिस्ट्रीब्यूट करने की एंट्री जो होगी वो होगी premium for goodwill account debit. यहाँ पे premium for goodwill account credit हुआ था, वहाँ debit to old partners A और बी। और ये एंट्री किस रेशियो में होती है? सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। तो तुम्हें 90% क्वेश्चन में तीनों एंट्री मिलेंगी ही मिलेंगी। 90% क्वेश्चन में ये तीनों एंट्री मिलती ही मिलती है, ठीक है। सबसे पहले एंट्री, नया पार्टनर कैपिटल आएगा, बैंक टू कैपिटल, नया पार्टनर गुडविल आएगा, bank to premium for goodwill. लाते ही अपने आप उसे डिस्ट्रीब्यूट कर देना, premium for goodwill account debit to A and B. अब कभी-कभी ऐसा होता है कि नया पार्टनर गुडविल लेकर नहीं आ पाता, तो उस सिचुएशन में तुम क्या करोगे, new current to old capital. हालांकि इसे कैपिटल भी लिख सकते हैं, बट बेहतर ये है कि आप करंट ही लिखो, फिर बार-बार आपको अलग-अलग रूल चेंज करना नहीं पड़ेगा, एक ही रूल बस ध्यान रखना। New current to old capital, C's current account debit to A's capital account debit to A's capital account to B's capital account. ये गुडविल ना लाने की एंट्री है। तो सीधी सीधी बात यह है कि अगर वो गुडविल लेके नहीं आता तो हम उसकी करंट अकाउंट से उस पैसे को निकाल लेंगे, ठीक है। ये हो गया फोर्थ। फिफ्थ एंट्री है, अगर कभी होता क्या है, देखो ये जो गुडविल ला रहा है पार्टनर और हम उसे डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, है ना, ये नया पार्टनर गुडविल लेके आ रहा है और हम उसे डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, <clears throat> तो ये चीज क्या है, जब ला रहा है और डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं वो बिजनेस के अंदर रिटेन है, ये गुडविल बिजनेस के अंदर ही है। लेकिन अगर वो उसे विड्रॉ करके बिजनेस से बाहर निकाल ले, मतलब when old partner withdraws the amount of goodwill bring by new partner, उसकी एंट्री ओल्ड टू कैश होती है। ये न्यू टू ओल्ड हो गई, new debit old credit, new to old short में लिख लेना, और इसका होगा ओल्ड टू कैश।
A debit B debit to cash या बैंक अगर विड्रॉ कर रहा है। ला रहा था तो ए और बी क्रेडिट, ले जा रहे हैं तो ए और बी डेबिट, ला रहा था तो बैंक डेबिट था, ले जा रहे हैं तो बैंक क्रेडिट होगा। और ये एंट्री भी किस रेशियो में होगा, ओल्ड रेशियो के अंदर। और एक फाइनल एंट्री और होती है इसके अंदर, अगर गुडविल ओल्ड बैलेंस शीट में है, ओल्ड गुडविल, अगर तुम्हारी ओल्ड बुक्स में, पुरानी बैलेंस शीट में एसेट साइड कोई गुडविल है तो उसे राइट ऑफ करना, उसे रिटर्न ऑफ करना है, उसकी एंट्री ओल्ड टू गुडविल होती है। और ये इकलौती ऐसी एंट्री है जो ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा, ध्यान रखना। तो अगर कभी भी पुरानी बैलेंस शीट में तुम्हें गुडविल मिल जाए so it will be written off, उसे राइट ऑफ करेंगे old to goodwill in old ratio. तुम सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो पॉज करो, अपनी कॉपी निकालो और सारे एंट्री देखो कॉपी में लेके कि तुम्हें याद है या अच्छे से नहीं याद है। एक बार लिख लोगे ना, कॉन्फिडेंस एकदम बूस्टअप हो जाएगा तुम्हारा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, डोंट वरी, ओके। और अगर कोई भी पार्टनर प्राइवेटली गुडविल की पेमेंट करता है तो उसकी नो एंट्री पास होती है। यानी कि अगर किसी ने अंडर द टेबल गुडविल की पेमेंट कर दी कि ठीक है भाई इतना रख लो और मुझे बिजनेस में एडमिट कर लो पार्टनर के रूप में, तो हम उसकी कोई भी एंट्री पास नहीं करेंगे। उस सिचुएशन में उसकी कोई भी एंट्री पास नहीं होगी। ओके, नेक्स्ट, तो हमने सारा कुछ कर लिया। अब एक क्वेश्चन है, जरा वो भी देख लेते हैं किस तरीके से क्वेश्चन होगा। <clears throat> देखो ए बी पार्टनर्स है, इनकी रेशियो फोर रेशियो थ्री, तो A B four ratio three, four by seven, three by seven. They admit C as a partner for three seven share, C आ गया थ्री बाई सेवन शेयर के लिए, और तुम्हें न्यू रेशियो दे रखा है। तो सबसे पहला काम तुम सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकाल लो ए और बी का। ओल्ड है four by seven, three by seven minus new, तो जो न्यू है यहाँ पे देखोगे अगर तो ये भी फोर बाई सेवन है और टू बाई सेवन है। ओल्ड माइनस न्यू, तो ओल्ड का कितना है क्लास यहाँ पे फोर बाई सेवन हो गया इसका। Old ratio three, old ratio भी फोर बाई सेवन था, अच्छा नहीं ये फोर कहाँ है, टू है, sorry sorry sorry, two by seven है और ये भी टू बाई सेवन है। तो फोर में से टू गया तो आएगा टू बाई सेवन, ये आएगा थ्री में से टू गया तो वन बाई सेवन, तो टू रेशियो वन आ गया आपका सेक्रीफाइसिंग रेशियो। क्वेश्चन पूछ भी रहा था, हमने निकाल दिया। C bought two lakh his share of capital and sixty thousand for his share of premium for goodwill, half of which withdrawn by A and B. अरे इतनी सारी बात बोल दी, ध्यान समझना। पहले नया पार्टनर कैपिटल आएगा, तो नया पार्टनर कैपिटल आएगा तो क्या करोगे, bank account debit to C's capital account being capital contributed by C, दो लाख। ठीक है सर, दो लाख कैपिटल ले आया, ओके। अब दो लाख गुडविल लाया है तो आप सॉरी साठ हजार गुडविल है, तो आप चाहो तो दोनों एंट्री को मर्ज भी कर सकते हो।
मैंने नहीं करके दिखाया बट आप कर सकते हो और 100% ट्रू है, कुछ गलत नहीं है उसमें। आप चाहो तो सीधा 2,60,000 बैंक को डेबिट करो, to C's capital account 2 lakh, to premium for goodwill 60,000। देखो ये वन शॉट रिवीजन है, तो किसी बच्चे को लग रहा है सर फास्ट करा रहे हो, तो बेटा ये रिवीजन है वन शॉट। ये उन बच्चों के लिए जो पहली बार जिन्होंने कभी नहीं पढ़ा, अगर कभी नहीं पढ़ा प्लेलिस्ट से देखो आप एक बार, है ना, क्योंकि ये वन शॉट है। ये होता है आपके सिलेबस को पढ़ने के बाद। आप अपने आप को इतना टैलेंटेड मत समझो कि सीधे 2 घंटे में आप एक चैप्टर खत्म कर लोगे और 2 दिन में पूरा तीनों बुक खत्म कर लोगे, ऐसा नहीं होता है। ये चैप्टर जिसने पढ़ रखा है, आधा अधूरा पढ़ रखा है, उसके लिए आज ये बैठ के before exam one shot revision बना रहा हूँ मैं, समझ रहे हो बात को। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है, थोड़े कमजोर हो, तो पहले आप वन शॉट से पहले आप डिटेल वीडियोस देखो, इसकी प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और प्लेलिस्ट के अंदर भी मिल जाएगा, पूरा line by line step by step बड़े प्यार से अच्छे से धीरे धीरे समझाया है। उसमें मान लो ये 8 घंटे में हुआ है, तो यार अभी ये 8 घंटे का काम जो है वो 2 घंटे में होगा, तो थोड़ा सा शॉर्ट रहेगा, इसलिए आपको फास्ट लग रहा होगा, ठीक है, रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जैसे ही नया पार्टनर गुडविल लेके आएगा, पुराने पार्टनर आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे उसको। तो डिस्ट्रीब्यूट करने की एंट्री क्या होगी, premium for goodwill account debit 60,000 to premium for A and B, premium for account debit to A and B. और सेक्रीफाइसिंग रेशियो आपने निकाला है क्या, टू रेशियो वन, ठीक है। तो 60,000 अगर नया पार्टनर लेके आ रहा है, टू रेशियो वन है, तो 3 से डिवाइड होगा 20, 40 और 20, तो ये आएगा 40,000, ये आएगा 20,000, ठीक है। 40,000 एंड 20,000 ये आ जाएगा इसके अंदर। आगे बात समझ, तो कैलकुलेट सेक्रीफाइसिंग रेशियो भी होगा, pass the entry in the books of the firm for the above transaction, capital लाने की एंट्री, गुडविल लाने की एंट्री, गुडविल बांटने की एंट्री। अच्छा आगे क्या बोला है कि गुडविल विड्रॉ कर रहा है, आधा गुडविल विड्रॉ। देखो कभी भी पार्टनर अगर गुडविल विड्रॉ करेगा ना, ओल्ड टू कैश एंट्री होती है। ओल्ड है ए बी टू कैश है बैंक, आधा कितना है 30,000, और ये भी सेक्रीफाइसिंग रेशियो में है तो 20,000 10,000। ये गुडविल अगर विड्रॉ कर रहा है तो 1 2 3 4, आप जनरल का फॉर्मेट बनाओगे, नरेशन लिखोगे प्रॉपर, 4 एंट्री पास करोगे इस तरीके से, तब जाके क्वेश्चन लगभग 3 से 4 नंबर का बनेगा। तो जनरल एंट्री क्वेश्चन आ जाता है, तो आप उसके लिए रेडी रहना पहले से। ओके, उम्मीद है क्लास आपको बात समझ अच्छे से आ रही है, कोई दिक्कत परेशानी अभी तक नहीं है। अब हमारा एक कॉन्सेप्ट है हिडन गुडविल। कई बार आपको बुक्स में गुडविल की वैल्यू दी हुई नहीं रहती है, आपको दिया हुआ नहीं रहता, तो आप दो चीज की मदद से गुडविल की कैलकुलेशन करते हो। दो चीज की मदद से क्या? पहली चीज लिखा भी रहता है क्वेश्चन कि आप इन दोनों की हेल्प से गुडविल निकालो। New partner share of profit नया पार्टनर का जो भी शेयर ऑफ प्रॉफिट्स है वो, उसको आप पकड़ोगे नए पार्टनर का शेयर ऑफ प्रॉफिट, और दूसरा है न्यू पार्टनर्स कैपिटल। आप दो चीज लेते हो क्लास, सबसे पहला नए पार्टनर का शेयर ऑफ प्रॉफिट और दूसरा नए पार्टनर की कैपिटल। इन दोनों को पकड़ के, इन दोनों को लेके आप नए फर्म की गुडविल निकालोगे। अब वो कैसे निकालते हैं क्वेश्चन के थ्रू देखते हैं। अब यहां से आपको एक और कॉन्सेप्ट डेवलप करूंगा जो आगे चल के काम आएगा। हेमंत निशांत दो पार्टनर्स हैं और इनकी रेशियो है थ्री रेशियो टू। हेमंत और निशांत रेशियो है थ्री रेशियो टू, ठीक है। Their capital were one lakh sixty thousand and one lakh. इनकी जो कैपिटल है वो एक लाख साठ हजार और एक लाख है रेस्पेक्टिवली। दे एडमिटेड सोमेश, इन्होंने सोमेश को एडमिट किया as a new partner for one fifth share. मेरी बात ध्यान समझना, इन दोनों की जो कैपिटल है वन सिक्सटी, इसका वन सिक्सटी है और इसका जो है वो है वन लाख, ठीक है, वन सिक्सटी और one lakh. They admit Somesh on first of April और one fifth share of profit. Somesh जो लेके आ रहा है क्लास, वो कैपिटल लेके आ रहा है एक लाख बीस हजार रुपए और आपको गुडविल निकालनी है, साथ में एंट्री भी पास करनी है, ठीक है। चलो पहले गुडविल निकाल लेते हैं। तुम सबसे पहले नए पार्टनर की कैपिटल को उसी के रेशियो से रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई करोगे और नए फर्म की कैपिटल को निकालोगे। तुम्हारा पहला स्टेप, ध्यान समझना, पहला स्टेप, पहला स्टेप है न्यू फर्म कैपिटल, ठीक है। <clears throat> जो पहला स्टेप है वो है न्यू फर्म कैपिटल, नए फर्म की कैपिटल, सबसे पहला स्टेप। तो अब देखो, अगर नया पार्टनर एक लाख बीस हजार रुपये लेके आ रहा है, वन बाई फाइव के लिए आप उल्टा कर दोगे, फाइव बाई वन कर दोगे, बारह पंचे साठ, कितना क्लास आ जाएगा, छः लाख। तो एक लाख बीस हजार है, वन बाई फाइव है, आप फाइव बाई वन कर दोगे तो कितना क्लास आ जाएगा, छः लाख आ जाएगा, ठीक है। तो नए फर्म की जो कैपिटल है वो तुम्हारे पास कितनी आ गई क्लास, छः लाख। नए फर्म की जो कैपिटल है वो आपके पास छः लाख आ गई। अब इसमें से आप क्या माइनस करोगे, ऑल पार्टनर्स कैपिटल। इसमें से ऑल पार्टनर्स कैपिटल, सारे पार्टनर की कैपिटल को घटा देना इसमें से, सारे मतलब सबके, ठीक है। अब ध्यान रखना, इंक्लूडिंग, अच्छा हाँ एक सेकंड, एक सेकंड, मैं यहाँ पे अलग से बता दूंगा आपको। सारे पार्टनर की कैपिटल मतलब इंक्लूडिंग न्यू, जो नया पार्टनर है उसकी भी, तो 160 प्लस 1 लाख प्लस 1 लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो आप जरा इसे ऐड करो, कितना बनेगा, One sixty plus one lakh plus one twenty, three eighty, three eighty घटा दो छः लाख में से, अब जो बचेगा तो ये आ गया दो लाख बीस हजार। ये आगे पूरे new firm capital, sorry firm goodwill, पूरे फर्म की गुडविल आ गई, न्यू हटा दो, पूरे फर्म की गुडविल आ गई क्लास हमारे पास दो लाख बीस हजार रुपए। सिंपल सा फंडा, नए पार्टनर की कैपिटल को उसके शेयर से रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई कर दो, पूरे फर्म की कैपिटल आएगी। पूरे फर्म की कैपिटल में से सारे पार्टनर है, पूरे फर्म की कैपिटल छह लाख है, तो firm is the collection of all partners, इसी को फर्म कहते हैं, सारे पार्टनर को मिलाकर फर्म कहते हैं। पूरे फर्म की छह लाख है, सारे पार्टनर की तीन लाख अस्सी क्यों है? तो जो भी बैलेंस है वो पूरे फर्म की गुडविल है। तो अगर पूरे फर्म की गुडविल है, सोमेश का हिस्सा कितना आएगा, सोमेश का जो शेयर है वो कितना आएगा? पूरे फर्म की है टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड, सोमेश का जो हिस्सा है वो कितना है क्लास यहाँ पे वन फिफ्थ, वन फिफ्थ, तो आएगा कितना फोर्टी फोर थाउजेंड। अच्छा, इसमें कहीं भी ऐसा लिखा है कि नया पार्टनर गुडविल लेके आ रहा है, मुझे ये बताओ। कहीं भी पूरे क्वेश्चन में लिखा है क्लास कि नया पार्टनर गुडविल लेकर आ रहा है, ये बताओ मुझे, कहीं भी लिखा है? नहीं। तो अगर गुडविल नया पार्टनर लेके नहीं आता है तो आप एंट्री क्या करोगे, न्यू टू ओल्ड। तो न्यू कौन है, सोमेश। करंट अकाउंट ओपन करते हैं, कितनी गुडविल है सोमेश की, forty four thousand, forty four thousand. To old कौन कौन है क्लास, हेमंत टू निशांत, ठीक है, Hemant to Nishant capital account, to Hemant और टू निशांत कैपिटल अकाउंट। तो फोर्टी फोर थाउजेंड है, थ्री रेशियो टू में बांटोगे थ्री बाई फाइव, क्योंकि देखो ये सिंपल केस है, ये क्वेश्चन जो है ना सिंपल केस का है, और सिंपल केस में जो ओल्ड रेशियो होता है वही आपका सेम सैक्रिफाइसिंग रेशियो होगा। सिंपल केस में ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड और सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, बीस तीस चलो चवालीस, राइट। तो ये पूरा का पूरा क्वेश्चन है। ओल्ड रेशियो दिया हुआ था तुम्हें, तुम नए पार्टनर की कैपिटल को उसके शेयर से रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई करोगे पलट के, तो पूरे फर्म की, अगर उसका है वन बाई फाइव तो पूरे फर्म का फाइव बाई वन छः लाख, तुम छः लाख का वन बाई फाइव करो ना, देखो एक बीस आ रहा होगा, क्रॉस चेक कर लिया, सही है, सारे पार्टनर कैपिटल घटा दो, आ जाएगा। अच्छा, अगर तुम्हें कभी भी कोई प्रॉफिट्स दे रखा है, अगर तुम्हें कोई भी प्रॉफिट दे रखा है, पीएनएल का क्रेडिट बैलेंस दे रखा है, तो वो कैपिटल में ऐड कर देना, फिर घटाना, मतलब कैपिटल के साथ प्रॉफिट भी ऐड हो जाएगा, फिर जो फिगर बचेगा उसे यहाँ से माइनस कर देना। और अगर लॉस दे रखा है तो लॉस कैपिटल में से माइनस कर देना। देखो लॉस कैपिटल को कम करता है, तो कैपिटल में से माइनस कर देना, फिर जो फिगर आएगी उसको यहाँ से घटाना है, और प्रॉफिट कैपिटल में ऐड कर देना, फिर जो फिगर आएगा उसको यहाँ से घटाना है। तो तुम प्रॉफिट को कैपिटल में ऐड करोगे। मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि तुमने इलेवंथ में भी यही किया, यही काम किया था, बैलेंस शीट में प्रॉफिट्स को कैपिटल में ऐड किया था, लॉस को लेस किया था। तो लॉस इस कैपिटल को कम कर देगा, प्रॉफिट इस कैपिटल को बढ़ा देगा, फिर जो फिगर आएगी वो यहाँ से माइनस करना, लास्ट में आपका टोटल आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, आ जाओ क्लास सारे बच्चे क्वेश्चन नंबर सेवन पे। हाँ, अब ये भी उसी का क्वेश्चन है हिडन गुडविल का, इसको भी देखते हैं। अब है बीना, दो पार्टनर है, चेतन को एडमिट किया वन फोर्थ के लिए। Chetan bring two lakh his share of capital. Madam मेरी बात समझना, चेतन ला रहा है टू लाख कैपिटल, चेतन का हिस्सा है वन बाई फोर, उल्टा कर देना फोर बाई वन, तो पूरे आठ लाख जो कैपिटल आ गई ये आ गई new firm capital, new firm capital ये आ गई आठ लाख, ठीक है, रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई कर दिया। अच्छा, value of total asset 540, outside liability 1 lakh. तो मेरी बात सुनो बेटा, एसेट में से लायबिलिटी घटाएंगे तो क्या आता है, कैपिटल आएगा। कितनी कैपिटल क्लास आएगी एसेट में से लायबिलिटी घटाओगे तो? एसेट है 540 है 1 तो 440, भाई पाँच पचास है, पाँच चालीस है, उसमें से एक लाख घटा दोगे तो एसेट में से लायबिलिटी जाएगा तो आएगा चार लाख चालीस हज़ार, फोर लाख फोर्टी थाउजेंड। लेकिन ये जो कैपिटल है ये किसका है, अभय एंड बीना का। लेकिन तुम्हें सबकी कैपिटल को घटाना है, सिर्फ अभय और बीना की नहीं घटानी, सबकी घटानी है। तो चेतन का भी तुम दो लाख घटाओ, चेतन कैपिटल करके, चेतन कैपिटल, ठीक है, घटा दो। अब जो फिगर यहाँ पे आएगी इसको बोलते हैं क्लास, ये क्या है क्लास, पूरे फर्म की गुडविल। तो हमने क्या किया, पिछले क्वेश्चन में तुम्हारे पास सबकी कैपिटल गिवन थी, इसमें तुम्हारे पास नए पार्टनर की गिवन है, बाकी दो की गिवन नहीं है। तो वैसे भी असेट में से लायबिलिटी घटा देते तो कैपिटल आ जाता है, तो इस तरीके से यहाँ कैपिटल निकल आएगा। तो अगर मैं अब घटाऊं तो आठ में से चार गया, छः गया, तो एक साठ आ जाएगा, eight lakh minus six forty one sixty. तो ये पूरे फर्म की गुडविल आ गई, इसी को बोलते हैं हिडन गुडविल, छिपी हुई गुडविल वन सिक्सटी। अच्छा, इस पूरे क्वेश्चन में क्लास कहीं बोला गया है कि आपको गुडविल लेके आ रहा है चेतन, कैपिटल ला रहा है, ये तो बोला है। अच्छा एक सेकंड और, पिछले क्वेश्चन में भी कैपिटल आ रहा था ये बोला गया था ना, हाँ, तो इसकी मैंने एंट्री नहीं करी, पिछले क्वेश्चन में भी आप कर दो, कैपिटल लेके आ रहा है तो बैंक टू सोमेश कैपिटल। पिछले क्वेश्चन में बड़ा एंट्री रह गई थी करना, कैपिटल आ रहा है तो आपको कैपिटल की भी एंट्री पास करनी है, ठीक है। तो इस सेवेंथ क्वेश्चन में दो एंट्री होंगी, तो सबसे पहले एंट्री आप मर्ज करके मैं कर रहा हूँ कैपिटल और गुडविल। अच्छा नहीं, सिर्फ कैपिटल लेके आ रहा है, तो कौन है क्लास, चेतन है, हाँ Chetan, bank to Chetan capital account. कितनी कैपिटल चेतन लेके आता है क्लास, चेतन दो लाख रुपए ला रहा है कैपिटल, चेतन ला रहा है दो lakh capital, bank account debit to Chetan capital account, दो लाख कैपिटल लेके आ रहा है। और चेतन जो है गुडविल नहीं लेके आ रहा, तो चेतन करंट अकाउंट डेबिट ना लाने की entry, Chetan current account debit to Abhay capital account, to Abhay capital account, to Beena capital account.
To Abhay capital account to Beena capital account. तो चेतन कितनी गुडविल है, अच्छा मुझे बताओ, पूरे फर्म की वन लाख सिक्सटी थाउजेंड है, चेतन का हिस्सा वन बाई फोर है, तो ये फोर्टी थाउजेंड आएगा। ये कितना क्लास आएगा, फोर्टी थाउजेंड। और इसे सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांटेंगे, और इस क्वेश्चन में ना कुछ भी ओल्ड रेशियो दिया हुआ नहीं है, तो ओल्ड रेशियो इक्वल मान लो, और क्योंकि ये सिंपल केस है तो सिंपल केस में हमेशा ओल्ड सेक्रीफाइसिंग के बराबर होगा, तो सेक्रीफाइसिंग को भी आप बराबर ले लो ट्वेंटी ट्वेंटी। ध्यान रखना पूरे फर्म की गुडविल जो है वो वन सिक्सटी है, तो जो चेतन का हिस्सा है वो है one sixty into one by four which is forty thousand. Chetan का जो हिस्सा निकल कर आएगा वो आएगा फोर्टी थाउजेंड, ठीक है, चेतन का हिस्सा आ गया फोर्टी थाउजेंड। तो न्यू टू ओल्ड आपने एंट्री पास कर दी। कोई डाउट, कोई दिक्कत परेशानी बताओ यहाँ तक। चलो तो ये हो गया क्लास सारा का सारा डन। नेचर ऑफ रीवैल्यूएशन मैंने बहुत पहले ही बता रखा था क्लास आपको। रीवैल्यूएशन को बोलते हैं, अ, profit and loss adjustment account, ऐसा कह सकते हो, ठीक है। और इसका नेचर नॉमिनल अकाउंट है, क्योंकि यहाँ पे सारे एक्सपेंस सारे इनकम को रिकॉर्ड किया जाता है। सो एट का सी नेचर आपका नॉमिनल अकाउंट है। एक क्वेश्चन ये भी है, और रीवैल्यूएशन अकाउंट से क्वेश्चन है ये। ए और बी पार्टनर्स इनकी रेशियो टू रेशियो थ्री है और बैलेंस शीट में मशीन दे रखा है दो लाख का, अगर हम बोलूँ, और वन फोर्थ के लिए एडमिट किया। A share in revaluation loss, मान लो ध्यान समझना, मैंने रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाया, ए का जो लॉस है, लॉस यहाँ आता है, ठीक है, ए का बी भी है, तो ए का जो लॉस है वो दो हज़ार है, और जो क्योंकि ओल्ड ओल्ड रेशियो में बढ़ता ही है, तो ये दो हज़ार जो है वो टू बाई फाइव है, मेरी बात समझना, क्योंकि ए का जो शेयर है वो है टू बाई फाइव और ए का जो लॉस है वो दो हज़ार। अगर दो हज़ार टू बाई फाइव के लिए है तो फाइव बाई टू करेंगे तो पाँच हज़ार पूरे फर्म का लॉस है, तो इसका आएगा तीन हज़ार। अगर टू बाई फाइव जो है वो दो हज़ार है तो फाइव बाई टू कर देंगे तो पूरे फर्म का निकल जाएगा। और मैं क्रॉस चेक कर लूँ, पूरे फर्म का लॉस जो है पाँच हज़ार है, उसका टू बाई फाइव दो हज़ार है, इसका थ्री बाई फाइव तीन हज़ार है। हो गया क्रॉस चेक, पाँच हज़ार है तभी तो two by five two thousand आएगा। पूरे फर्म का पाँच हज़ार है, उसका टू बाई फाइव है तभी तो टू थाउजेंड आ रहा है, ठीक है, हो गया सारा। तो इसको टोटल कर लो तो ये हो गया पाँच हज़ार, यहाँ भी पाँच हज़ार है, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ पाँच हज़ार का और आएगा, और मशीनरी है तो मशीन ही आएगा पाँच हज़ार का। तो रीवैल्यूएशन में मशीन को डेबिट साइड लिखा आपने पाँच हज़ार, इसका मतलब मशीन पाँच हज़ार से कम हो गया, तो मशीन कितने का दिखेगा, वन लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड का। Calculate the revalued amount of machinery in the new balance sheet. नई बैलेंस शीट में मशीन की जो वैल्यू दिखेगी वो वन लाख फाइव थाउजेंड दिखेगी, क्योंकि पाँच हज़ार से कम हो गया, तभी रीवैल्यूएशन में पाँच हज़ार डेबिट था और तभी इस लॉस को, तभी लॉस आया और ए और बी में दो हज़ार तीन हज़ार बटा। देखो इस तरीके से देखो एक एक नंबर के क्वेश्चन आते हैं, तो मैंने उसकी भी आपको जम के प्रैक्टिस करा दी।
अब एक टॉपिक है जिसके लिए मैंने आपसे कहा था change in profit sharing ratio में भी कि बहुत अच्छे से इसको याद कर लेना, और आज मैं इसे बहुत अच्छे से और बता देता हूँ आपको। बैलेंस शीट में आपके पास सात ऐसे आइटम होते हैं जो डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। सात ऐसे आइटम्स हैं जो डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, like general reserve, P and L का credit balance, workman compensation reserve, investment fluctuation reserve. ये सारे item class partners capital account में क्रेडिट साइड ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। सारे आइटम, चार ये आइटम, चारों के चारों, by G R, by P and L, by W C R, by I F R, ये पार्टनर्स में credit side partners capital account में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। इधर साइड तीन चीजें होती हैं, कौन कौन सी बताओ? गुडविल, बेटा ये प्रॉफिट होता है, ठीक है, और ये लॉस, एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस, या इसे हम लोग डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ही बोल देते हैं। ये तीनों के तीनों चीजें डेबिट साइड डिस्ट्रीब्यूट होंगी ओल्ड रेशियो। ये सारी चीजें ओल्ड पार्टनर्स की हैं, तो नए पार्टनर के आने से पहले पुराने पार्टनर से आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे जो भी कुछ जोड़ा जाड़ा है आज तक या जो भी कुछ नुकसान है, ताकि नए पार्टनर को इसका फायदा घाटा कुछ ना मिले। सिमिलरली रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाते हैं, उसका भी गेन लॉस ओल्ड रेशियो में अपोजिट साइड पार्टनर्स में बट जाता है। हम फुल फ्लेज क्वेश्चन बनाएंगे और उसमें हम लोग चीज़ों को ख़त्म करेंगे, देखेंगे फुल फ्लेज क्वेश्चन में कैसे बनाया जाता है। लेकिन इस पूरे चैप्टर में एक नई चीज़ आपके सिलेबस में ऐड कर दी गई है जो पिछले साल तक नहीं थी, वो है adjustment of capital. तो आज मैं तुम्हें adjustment of capital का केस वन, केस टू और हर तरीके का क्वेश्चन, छोटा क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन, वो सब कराऊंगा। तो इसके बाद की जो चीज़ें हैं ना, थोड़ा अच्छे से ध्यान समझना, because वहीं से ही फुल फ्लेज क्वेश्चन भी कवर हो जाएगा और वहीं से adjustment of capital भी कवर हो जाएगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं adjustment of capital case number one. अच्छा, होता क्या है, सबसे पहले समझते हैं कि adjustment of capital कहते किसको हैं। जब कभी भी पुराने पार्टनर्स अपनी कैपिटल को एडजस्ट करेंगे, एडजस्ट, ठीक है, तो उसको बोलते हैं adjustment of capital. अब एडजस्ट करने का मतलब क्या होता है, एडजस्ट करने का सेंस क्या है? अब होता क्या है कि नया पार्टनर आ रहा है, ठीक है, एक नई रेशियो भी बनेगी, नया पार्टनर आएगा तो, तो पुराने पार्टनर अपनी कैपिटल को उसी नई रेशियो में एडजस्ट कर लेते हैं कि हमारी जो कैपिटल होगी वो उसी रेशियो में होगी, बट जो एक्चुअल कैपिटल है क्या पता वो उस रेशियो में ना हो, कुछ कम ज़्यादा हो सकता है। तो अगर कम है तो पार्टनर घर से पैसे लेके आएगा, ज़्यादा है तो पार्टनर घर को पैसे लेकर जाएगा। इसको समझते हैं अच्छे से क्लास।
Adjustment of capital question में दिया रहता है लास्ट लाइन में कि partner decide to adjust their capital, तो आप समझ जाओगे कि ये adjustment of capital case है। हालांकि नॉर्मल क्वेश्चन भी आ सकता है, उसमें एडजस्टमेंट की लाइन नहीं लिखी होगी, मैं क्वेश्चन के थ्रू अभी क्लियर करूंगा उसको। तो adjustment of capital के दो केस होते हैं। केस वन जहां पे नए पार्टनर की कैपिटल गिवन है, वो केस वन है, और केस टू जहां पे नए पार्टनर की कैपिटल गिवन नहीं है। राइट, मेरी बात ध्यान समझना। Case one, here new partner capital is given. Example ध्यान समझना, ए बी दो पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो है three ratio two, three by five, two by five. इन्होंने सी को एडमिट किया वन फोर्थ शेयर के लिए, ठीक है, सी को एडमिट किया वन फोर्थ शेयर के लिए, और सी की जो कैपिटल है, सी की जो कैपिटल है वो तुम्हें गिवन दे रखी है चालीस हजार, नहीं चालीस हजार ज़्यादा हो गया ना, सॉरी कम हो गया चालीस हजार, चलो लिख लो कोई बात नहीं, चालीस हजार लिख लो, चलो नब्बे लिख लो, चालीस तो कम हो गया, नब्बे हजार। तो अगर तुम्हें नए पार्टनर की कैपिटल गिवन है तो ये केस वन है, और अगर तुम्हें नए पार्टनर की कैपिटल गिवन नहीं होती तो केस टू होता। अभी हम क्वेश्चन भी बनाएंगे। तो तुम्हें केस वन में करना क्या है, स्टेप्स टू बी फॉलोड। तो सबसे पहला स्टेप्स, सबसे पहला steps, calculate new firm capital. नए पार्टनर की कैपिटल की मदद से तुम लोगों को नए फर्म की कैपिटल को सॉरी निकालना है। नए पार्टनर की कैपिटल से तुम्हें नए फर्म की कैपिटल को निकालना है। सबसे पहला स्टेप, तुम्हें नए पार्टनर की कैपिटल दे रखी है, तुम्हें नए फर्म कैपिटल निकालना है। सबसे पहला स्टेप सिंपल है। अभी हिडन वीडियो निकाला था ना, नब्बे हज़ार है, वन बाई फोर है, फोर बाई वन कर देना, कितना आएगा, तीन लाख साठ हज़ार। वन फोर्थ के लिए नब्बे हज़ार ला रहा है, फोर बाई वन कर दो ना, उल्टा कर दो, खत्म। तो ये तीन साठ। तो नए फर्म की कैपिटल को नई रेशियो में बांटना है, ये तुम्हारा पहला स्टेप था। ठीक है सर, बहुत आसान है, हो गया। फिर करना है distribute it in new ratio, distribute it in new ratio. नए फर्म की कैपिटल को नई रेशियो में बांटोगे, फिर हाँ नए फर्म कैपिटल आ गई, फिर उसको नई रेशियो में बांट देना। जब तुम इसे नई रेशियो में बांटोगे, यही आएगा आपका टू बैलेंस सीडी। नए फर्म की कैपिटल को नई रेशियो में बांट देना, यही आपका टू बैलेंस सीडी आ जाएगा। फिर जो भी बैलेंसिंग फिगर है, जो भी बैलेंस, देखो तुम पहले कैसे लिखते थे सीडी, मुझे ये बताओ।
पहले तुम टू बैलेंस सीडी कैसे लिखते थे मुझे बताओ। आप पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते थे, याद करो नॉर्मल क्वेश्चन में पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट आप बनाते थे, सब कुछ इधर साइड का जोड़ते थे, इधर घटाते थे और जो भी बैलेंस आता था उसे टू बैलेंस सीडी लिख देते थे, यही करते थे ना। लेकिन अब तुम्हें क्या करना है, अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें टू बैलेंस सीडी डायरेक्टली नए फर्म कैपिटल को नई रेशियो में बांट के लिख दिया, डायरेक्टली लिख दिया आपने, नए फर्म कैपिटल दे रखी है और उसे नई रेशियो में बांटा, लिख दिया टू बैलेंस सीडी। तो आपने बैलेंस तो किया नहीं है, तो अब आप बैलेंस करोगे, कुछ इधर तो नहीं बच रहा, कुछ इधर तो नहीं बच रहा, उस चीज को देखने के लिए। तो अगर इधर बचता है तो बैलेंसिंग फिगर लिख दो टू कैश, यानी कि पार्टनर ये पैसा क्लास अपने घर को लेकर चला जाएगा। बैलेंसिंग फिगर इधर बचता है तो बाई कैश पार्टनर अपने घर से पैसे लेकर आएगा। इधर बच रहा है नहीं कम पड़ रहा है, पार्टनर घर से लेके आएगा। इधर बच रहा है तो ज्यादा है, पार्टनर अपने घर को लेकर जाएगा। यही फंडा है, सिंपल और बिल्कुल इजीली। तो Step 1, नए पार्टनर की कैपिटल गिवन है, उसको उसके, अ, शेयर से रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई करो, नए फर्म की कैपिटल आएगी। नए फर्म की कैपिटल को नई रेशियो में बांट दो, वही टू बैलेंस सीडी आएगा। फिर balancing figure will be adjusted through, balancing figure will be adjusted through cash या current account as the case may be. तो जो भी बैलेंसिंग फिगर है हम कैश में भी लिख सकते हैं, करंट अकाउंट में भी लिख सकते हैं, केस जैसा होगा। तो अगर क्वेश्चन कैश में कहेगा तो बैलेंसिंग फिगर कैश में लिख देंगे, क्वेश्चन करंट में कहेगा तो बैलेंसिंग फिगर करंट में लिख देंगे। अब ये चीज हम क्वेश्चन में प्रैक्टिकली करके भी देख लेंगे कि कुछ क्वेश्चन में करते कैसे हैं। तो आ जाओ फटाफट क्लास, क्वेश्चन भी बना के देख लेंगे साथ में, सो that सारी की सारी चीजें अच्छे से क्लियर हो जाएं। आओ, एक्स वाई दो पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो है three by five, two by five. The remaining capital of X and Y after the adjustment are 80,000 60,000। सारा का सारा क्वेश्चन आपने बना दिया, रिवैल्यूएशन अकाउंट बना दिया, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में जनरल रिजर्व वगैरह सब कुछ डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। उसे करने के बाद जो कैपिटल आ रही है दोनों पार्टनर की वो 80 और 60 आ रही है। ये ओपनिंग कैपिटल नहीं है, सब कुछ एडजस्ट करने के बाद है, ठीक है। They admit Z for contribution of 35,000। Z कितनी कैपिटल लेके आ रहा है, 35,000 कैपिटल हिस्सा कितना है, one by five, which is to be acquire equally from both. तो ये जो वन बाई फाइव शेयर ला रहा है ना, वो दोनों से बराबर बराबर ले रहा है, ठीक है, सेक्रीफाइसिंग रेशियो इक्वल आ जाएगा। The capital account of old partner, अच्छा ये जो लाइन लिखी जाती है ना, अब जो पढ़ रहा हूँ यही adjustment of capital बनता है, इसी वजह से adjustment of capital समझ आता है कि यह क्वेश्चन नॉर्मल नहीं है, adjustment of capital है। क्या लिखा है, the capital account of the old partner are to be adjusted on the basis of proportion of Z capital. मतलब नए पार्टनर के कैपिटल के बेसिस पे पुराने पार्टनर की कैपिटल को एडजस्ट करना है। Calculate the amount of actual cash To be paid off और brought in by the old partners for this purpose. कौन कितना पैसा लेकर आएगा, ब्रिंगिंग इन, कौन कितना पैसा विड्रॉ करके ले जाएगा, तुम्हें निकालना है। तो स्टेप्स फॉलो करते हैं। Step 1, new firm capital. अच्छा देखो नए फर्म कैपिटल कैसे निकालेंगे, राइट। नया पार्टनर ला रहा है 35,000, न्यू फर्म कैपिटल। नया पार्टनर 35,000 कैपिटल लेके आ रहा है, उसका हिस्सा 1/5 है, आप 5/1 करोगे <coughs> सॉरी, तो कितना आएगा क्लास, 1,75,000। नया पार्टनर का जो कैपिटल है उसको तुम उसके शेयर से रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई करोगे, 35,000 इंटू पाँच, ये आ गया 1,75,000, ठीक है, ये आ गया। अब तुम्हें क्या करना है, distribute it in new ratio, नई रेशियो में इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो नई रेशियो जो है क्लास यहाँ पे एक्स और वाई और जेड तीनों में इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो नई रेशियो अब हमें निकालनी पड़ेगी, ये हमारी मजबूरी हो गई कि अब हमें नई रेशियो निकालनी पड़ेगी। तो निकाल लेते हैं, कोई इतनी बड़ी बात है नहीं नई रेशियो निकालने में, यहीं पे निकाल लेते हैं नई रेशियो। रेशियो 3 रेशियो 2 वो आ रहा है 1/5 के लिए, 3/5 2/5 ये आ रहा है 1/5 के लिए, ठीक है। और ये दोनों से, वैसे तो दोनों से बराबर बराबर ले रहा है, तो 1/5 का आधा कितना होगा, 1/10, 1/10, तो ये आया क्लास 10, 5 2 जा 10, 2 3 जा 6 माइनस 1, 5/10, ये भी आएगा 10, 5 2 जा 10, 3/10। अच्छा इसको 10 करने के लिए 2 2 से कर दो, 2/10, तो 5 रेशियो 3 रेशियो 2, ये आ गया आपका न्यू रेशियो। ये चाहिए तुम्हें, ये वर्किंग नोट में दिखाना पड़ेगा, यहाँ लिख देना वर्किंग नोट, आपको दिखाना पड़ेगा वर्किंग नोट में कैसे आया न्यू रेशियो, ठीक है। अब तुम्हें क्या करना है, जो भी तुम्हारे पास ये ये दे रखा है इसे क्लास आप बांट दो, इसको 10 से डिवाइड दे दो, 5 3 2, 5 से मल्टीप्लाई करो, 87,500, ये है न्यू कैपिटल, ये है न्यू कैपिटल, ठीक है। नए फर्म की कैपिटल को निकाला आपने, नई रेशियो में बांटना है इंटू 3, ये आएगा 52,500, 35,000। तो तुम नोटिस करोगे कि जो एक्चुअल कैपिटल है वो नए पार्टनर का हमेशा सेम रहेगा, क्योंकि नया पार्टनर अभी अभी आया है तो उसकी कैपिटल 35 थी, अभी भी उसकी कैपिटल 35 ही है, वो हमेशा आपका सेम ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं है। एक्स और वाई, अच्छा एक्स की जो न्यू कैपिटल है, मतलब जब हम लोगों ने देखा एक्स और वाई ने कि हम जेड को एडमिट कर रहे हैं, तो उस टाइम पे एक्स की इतनी होनी चाहिए थी, वाई की इतनी होनी चाहिए थी, लेकिन सब कुछ करने के बाद एडजस्ट करने के बाद एक्स का 80,000 है, तो यानी कि कम है भाई, होना कितना चाहिए था एट्टी सेवन फाइव थाउजेंड, तो एक्स का है 80,000, तो ब्रिंग इन कितना पैसा लेकर आएगा एक्स, 7,500 रुपये लेकर आएगा एक्स। और तुमको अमाउंट पूछा है, तुमको एंट्री नहीं पूछा, सिर्फ अमाउंट पूछा है 7,500। अच्छा इसकी जो एक्चुअल कैपिटल है वो 60,000 है, भाई होनी चाहिए थी 52,500, हो गई 60,000, ज़्यादा है तो ये 7,000 रुपये ले जाएगा बिजनेस से, विड्रॉ कर लेगा। समझ गए बात को? तो ये लेके आएगा 7,500, ये विड्रॉ करेगा 7,500। तो कोई भी पार्टनर अगर पैसे लेके आता है, अगर कोई पार्टनर पैसे लेके आता है, इसको मिटा देता हूँ, कोई भी पार्टनर अगर बिजनेस में पैसे लेकर आएगा तो पैसे लाने की जो एंट्री होती है ना, वो क्या होती है, bank account debit to X capital account. X लेके आ रहा है 7500, और अगर कोई ले जाएगा पैसे, अगर कोई पैसे ले जाएगा, Y's capital account debit to bank account. सीधी सीधी बात, पैसा आएगा तो बैंक डेबिट, पैसा जाएगा तो बैंक क्रेडिट। और जरूरी नहीं कि सिमिलर हो, अलग भी हो सकता है, मोस्टली केसेस में सिमिलर ही मिलता है। ये जरूरी नहीं है कि पैसा हमेशा लेके आए, ले जा भी सकता है। लेके आएगा तो बैंक टू कैपिटल, ले जाएगा तो कैपिटल टू बैंक। इतनी सी कहानी है। एंट्री पूछता तो करते, पूछा नहीं तो हमने किया नहीं, बट फिर भी मैंने तुम्हें सिखा दिया कैसे करना है। यही होता है class case 1, adjustment of capital, जहाँ पे नए पार्टनर कैपिटल गिवन होती है उसे हमें नई रेशियो में बांट देना है। वही to balance CD, balancing figure, to cash या by cash as the case may be. Okay, चलो अब हम इस चीज को और बेहतर समझने के लिए फुल फ्लेज्ड क्वेश्चन बनाते हैं, revaluation capital account balance sheet. हालांकि बैलेंस शीट बहुत कम चांस है पेपर में, 6 नंबर में कहाँ बैलेंस शीट आएगी, बट फिर भी क्लास मैं तुम्हें सिखा रहा हूँ यहाँ पे सो that कि तुम बैलेंस शीट बनाना सीख लो एटलीस्ट कि कैसे बनाई जाती है, ताकि तुम्हें आगे सीयूईटी में भी काम आए, ग्रेजुएशन में भी काम आए, और मे बी ट्वेल्थ में पूछ ले, मे बी अगर चांस कम है बट हम रिस्क तो नहीं ले सकते।
चलो, संजना और आलोक दो पार्टनर्स हैं, इनकी जो रेशियो है वो है थ्री रेशियो टू, ठीक है। संजना और आलोक दो पार्टनर है, इनकी रेशियो है थ्री रेशियो टू और थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 को इनकी बैलेंस शीट देखो ये दे रखी है। क्रेडिटर्स है, वर्कमैन कॉम्पनसेशन फंड है, दोनों की कैपिटल है, furniture investment stock, debtors, cash, ये सब चीज़ दे रखी है और एडिशनल पॉइंट में सारा है। इन्होंने निधि को एडमिट किया है वन फोर्थ शेयर के लिए on the following terms. Nidhi को इन्होंने एडमिट किया है कितने के लिए? वन बाई फोर्थ शेयर के लिए इन्होंने निधि को एडमिट कर लिया और ये सारी की सारी क्लास टर्म्स है। Goodwill of the firm was valued 4 lakh, Nidhi bought the necessary amount in cash for his share of goodwill. चलो ये सारी बातें लिखी हैं और लास्ट में बोला हमें रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना है और बैलेंस शीट बनाना है नई फर्म का, यानी कि रिकॉन्स्टिट्यूटेड फर्म और निधि एडमिशन। सबसे पहला काम जो आपको करना है, सारे फॉर्मेट बनाओ। सबसे पहले ये फॉर्मेट बनाओ रीवैल्यूएशन अकाउंट का। सबसे पहला रीवैल्यूएशन अकाउंट का फॉर्मेट बना लिया आपने। उसके बाद कैपिटल अकाउंट बनाओ, संजना, आलोक, निधि, संजना, आलोक, निधि। उसके बाद बनाओ balance sheet of new firm, नए फर्म की बैलेंस शीट, यानी कि निधि के एडमिशन के बाद की बैलेंस शीट, निधि एडमिट हो गई उसके बाद की बैलेंस शीट, ठीक है। अब हम लोग एक एक चीज एडिशन, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहला हमारा काम सारा फॉर्मेट बना लेंगे और एडिशनल पॉइंट से शुरू करेंगे। सबसे पहला point, goodwill of the firm valued 4 lakh, Nidhi brought necessary amount in cash for his for her share of goodwill and half of was withdrawn by the old partners. सब कुछ आ गया इसके अंदर, हर एक पॉइंट, मतलब मैं कह सकता हूँ इतना कॉन्फिडेंस है कि जो भी मैं तुम्हें क्वेश्चन करा रहा हूँ ना, एग्जामिनेशन में पॉइंट्स उसके अंदर ही होंगे और कोई भी केस आ सकता है। मुझे ज़्यादा लगता है केस 1, बट लेकिन केस 2 भी किसी सेट में आ सकता है, तो दोनों ही करके चलना, ऐसा कुछ कहना बड़ा मुश्किल होगा, ठीक है। तो यहीं पे ही कुछ कैलकुलेशन हम लोग कर लेते हैं, स्पेस हमारे पास है, इसको वर्किंग नोट लिख देते हैं। पूरे फर्म की गुडविल 4 लाख है, निधि का हिस्सा है वन बाई फोर, तो ये हो गया 1 लाख, ठीक है, 1 लाख। और क्योंकि इस क्वेश्चन में नई रेशियो के बारे में कुछ भी गिवन नहीं है, नई रेशियो के बारे में कुछ भी गिवन नहीं है, तो जो 3 रेशियो टू ओल्ड रेशियो है ना, वही आपका सेक्रीफाइसिंग रेशियो भी है।
ये तुम्हें पहले लिख लेना है, सारे एंट्री सेक्रीफाइसिंग रेशियो में ही होती है। और फुल फ्लेज क्वेश्चन अगर तुमको बनाना है ना तो तुम्हें तीन चीज़ें आनी चाहिए बस। अगर तुम्हें तीन चीज़ें सीख जाते हो तुम्हें फुल फ्लेज क्वेश्चन पक्का बन जाएगा। आठ सॉरी छः नंबर वाला क्वेश्चन। सबसे पहली चीज़ रीवैल्यूएशन अकाउंट, दूसरी जनरल एंट्री और डिस्ट्रीब्यूबल आइटम। ये तीन चीज़ें अगर तुम्हें पता है ना तो तुमसे क्लास पूरा का पूरा क्वेश्चन छह नंबर का जरूर बन जाएगा, जिसमें रीवैल्यूएशन अकाउंट और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट होगा। ठीक है, चलो तो गुडविल एक लाख है, तो गुडविल निधि लेके आ रही है, तो नया पार्टनर जब भी गुडविल लेके आता है, जब भी नया पार्टनर गुडविल लेके आएगा, कैश टू प्रीमियम, कैश में टू प्रीमियम, प्रीमियम में कैश में टू प्रीमियम, प्रीमियम में बाई कैश। तो यहाँ पे ना प्रीमियम का अकाउंट है ना कैश का अकाउंट है। तो जो प्रीमियम बटेगा, तो प्रीमियम बांटने की एंट्री क्या होती है, प्रीमियम टू ए बी, तो प्रीमियम में टू ए बी और ए और बी में by premium, by premium for goodwill. तो गुडविल नया पार्टनर जो है निधि, वो एक लाख लेके आ रही है, three ratio two sacrificing ratio है, तो सिक्सटी और फोर्टी। हमने किया क्या है, एक लाख जो गुडविल है उसको थ्री रेशियो टू में बांट दिया, सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांट दिया, बाई प्रीमियम फॉर गुडविल। हर क्वेश्चन में जब भी नया पार्टनर गुडविल लाएगा वो बाई प्रीमियम फॉर गुडविल लेके यहीं बटेगा और कुछ नहीं, एक ही जगह जाएगा बस। और नया पार्टनर एक लाख लाया है तो बैंक बैलेंस भी एक लाख से बढ़ जाएगा, बिकॉज ये गुडविल पूरे फर्म की थी। अच्छा, आधा अमाउंट विड्रॉ भी कर लिया। गुडविल विड्रॉ करने की एंट्री ओल्ड टू कैश, तो ओल्ड पार्टनर में क्या लिख देंगे, टू कैश विड्रॉन। गुडविल को विड्रॉ कर लिया आधा, तो आधा कितना है क्लास, आधा कितना होगा, लाया एक लाख तो आधा पचास, तो तीस और बीस, लाया था एक लाख तो साठ और चालीस, विड्रॉ किया है तो तीस और बीस, सेक्रीफाइसिंग रेशियो में थर्टी और ट्वेंटी। ठीक है, ये भी समझ आ गया। ओके, लाने की भी एंट्री हो गई और विड्रॉ करने की भी। ठीक है, first point. Stock was to increase, stock was increase by twenty percent, stock twenty percent से बढ़ गया, एक लाख पचास हज़ार, ट्वेंटी परसेंट थर्टी थाउजेंड बनेगा। स्टॉक थर्टी थाउजेंड से बढ़ गया तो रीवैल्यूएशन में लिखो बाई स्टॉक, कितने से बढ़ गया क्लास स्टॉक, थर्टी थाउजेंड से। ठीक है सर जी, हो गया स्टॉक थर्टी थाउजेंड से बढ़ गया। उसके बाद अगला point, furniture is to be reduce to ninety percent, ध्यान रखना ninety percent, sorry reduce to ninety percent, ninety percent तक घटाए तो सौ की चीज घटते घटते नाइन्टी रह गई, तो घटा सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट से। रिड्यूस टू नाइन्टी परसेंट लिखा है, नाइन्टी परसेंट तक घट गया, अगर नाइन्टी परसेंट तक घटा है तो घटा सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट से है। तो आप ध्यान रखना कि टू और बाई का फर्क, बाई का मतलब सीधा इतने से घट गया, लेकिन रिड्यूस टू नाइन्टी परसेंट तो नाइन्टी परसेंट तक घटा है तो घटा दस परसेंट से है। फर्नीचर जो है वो दस परसेंट से घटा है तो तीन लाख का दस परसेंट तीस हज़ार, टू फर्नीचर थर्टी थाउजेंड।
टू फर्नीचर अकाउंट, ठीक है। ये हो गया स्टॉक, ये हो गया फर्नीचर अकाउंट। छोड़ो, बात समझ में आ रही है क्लास किस तरीके से क्लास हम लोग उसको लिख रहे हैं रीवैल्यूएशन में। हमारा ये पॉइंट भी हमारा डन हो गया, ठीक है, ये वाला पॉइंट डन। अगला, इन्वेस्टमेंट वैल्यूड 3 लाख, इन्वेस्टमेंट वैल्यू 3 लाख हो गई और आलोक ने उस इन्वेस्टमेंट को ले लिया दिस वैल्यू। यार इन्वेस्टमेंट पहले कितने का था, 260 का, अभी 3 लाख हो गया, 40,000 से इन्वेस्टमेंट बढ़ गया है। तो रीवैल्यूएशन लिखो बाई इन्वेस्टमेंट्स, बाई इन्वेस्टमेंट्स 40,000 से बढ़ गया। और कोई भी पार्टनर, अपनी कॉपी निकाल के लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी पार्टनर पेपर में आएगा, कोई भी पार्टनर किसी भी एसेट को टेक ओवर करता है तो entry partners capital account debit to assets होती है। तो यानी कि इन्वेस्टमेंट अगर किसी पार्टनर ने ले लिया है तो हम उसके डेबिट में डाल देंगे, investment taken over by Alok. तो आलोक में आप 3 लाख लिख दोगे कि आलोक ने इन्वेस्टमेंट को ले लिया 3 लाख रुपए में, तो भाई उसकी कैपिटल में से 3 लाख निकाल देंगे। और नई बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट जीरो आएगी, अब नहीं आएगी नई बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट, पार्टनर ले गया ना, फिर किस बात की इन्वेस्टमेंट, फिर नहीं आएगी। Okay sir, Nidhi bought 3 lakh capital and the capital of Sanjana and Alok adjusted in new ratio. देखो यही बात, इसका मतलब ये adjustment of capital की बात कर रहा है और ये केस 1 है कि नए पार्टनर की कैपिटल तुम्हें गिवन है। तो अगर ये लाइन नहीं लिखी होती तो मैं एडजस्टमेंट का कुछ नहीं करता, नया पार्टनर 3 लाख कैपिटल लेके आया ना, मैं ऐसे कर देता बाय बैंक, नया पार्टनर 3 लाख लाया, यहाँ लिख दो 3 लाख, बस। फिर टोटलिंग करके सीडी सीडी आ जाती, सब कुछ और लिख देंगे जो बचेंगी चीज़ें, टू बैलेंस सीडी लिख देते हैं। लेकिन अब इन्होंने बोला है कि पार्टनर अपने कैपिटल को एडजस्ट कर रहे हैं। अच्छा, इन्होंने कुछ भी नहीं बोला, बैलेंसिंग फिगर कैश में जाएगा, कुछ भी नहीं बोला, तो हम कैश में डालेंगे। जब कुछ नहीं लिखा रहता तो कैश में करंट के लिए क्वेश्चन कहता है एक्सेस और shortfall will be adjusted through current account, ऐसा कहता है। ऐसा कहा नहीं है, मैं बताऊंगा अगर करंट होगा तो भी तुम क्या करोगे। तो 3 लाख कैपिटल लेके आ रहा है, ठीक है, और निधि बॉट 3 लाख रुपए कैपिटल। अब हमें क्या करना है क्लास, एडजस्टमेंट का स्टेप्स करना है। तो आपको स्टेप याद है एडजस्टमेंट के स्टेप्स कैसे करने होते हैं, आपको पता है क्लास कैसे करना है। नए, सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, 3 लाख, यहाँ पे to balance CD, to balance CD. अच्छा, 3 लाख नया पार्टनर लेके आ रहा है, है ना, और नए पार्टनर का जो हिस्सा है वो कितना है क्लास मुझे बताओ। 3 लाख नया पार्टनर लेके आ रहा है, नया पार्टनर का हिस्सा 1/4, तो 4/1 कर दोगे, 4/1, तो पूरे फर्म की कितनी कैपिटल आ गई, 12 लाख। तुमको स्टेप्स याद है, नए पार्टनर की कैपिटल को उसके शेयर से रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई करोगे, पूरे फर्म कैपिटल आ जाएगी। तो पूरे फर्म की 12 लाख है, इसको न्यू रेशियो में बांट देना है। तो न्यू रेशियो तुम कैसे निकालोगे बताओ, नई रेशियो कैसे निकालते हैं? पूरे फर्म की प्रॉफिट को 1 मानो, 1 में से घटाओ 1/4, <clears throat> कितना बचेगा 3/4, और संजना आलोक, संजना आलोक और कौन है, निधि, निधि, निधि का तो है ही वन बाई फोर। ये संजना को मिलेगा थ्री बाई फोर का, three by two, three by five और टू बाई फाइव। तो ये आएगा nine upon twenty, six upon twenty, इसको ट्वेंटी बनाने के लिए पाँच पाँच से करेंगे, five upon twenty, so nine six five. <clears throat> तो ये आ गई क्लास आपकी न्यू रेशियो। तो नए फर्म की कैपिटल आपने निकाल ली, उसको नई रेशियो में बांट देंगे नाइन सिक्स फाइव में। तो ये आ गया क्लास बारह लाख, नाइन सिक्स फाइव। तो नाइन सिक्स फाइव कितना होता है चेक कर लो, बांट दो, नाइन सिक्स फाइव ट्वेंटी, तो बारह लाख को ट्वेंटी से डिवाइड दो, ये आएगा साठ हज़ार, साठ हज़ार इंटू नौ, साठ हज़ार इंटू नौ, ये आएगा पाँच लाख चालीस हज़ार, साठ हज़ार इंटू छः, तीन लाख साठ हज़ार, साठ हज़ार इंटू पाँच, तीन लाख। तो अगर ये दोनों बराबर बराबर आ रहा है नए पार्टनर का, तो इसका मतलब तुम्हारा क्वेश्चन बिल्कुल सही जा रहा है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ क्लास, नए पार्टनर की कैपिटल को उसके शेयर से रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई करोगे तुम्हारे पूरे फर्म की कैपिटल मिल जाएगी। फिर इस पूरे फर्म की कैपिटल को नई रेशियो में बांट देना, नई रेशियो निकाल कर। <clears throat> इसका, इसका हमेशा मैच होगा, <clears throat> बिल्कुल सही है, सॉरी हमेशा मैच होगा जो कि बिल्कुल सही है, ठीक है, ओके डन। अब हम क्या करेंगे, सारी चीज़ें हो गई, अब चेक कर लो, एडिशनल पॉइंट हमने सारा का सारा कर लिया, <clears throat> एडिशनल पॉइंट हमारा सब कुछ एक एक पॉइंट हो चुका है। अब बैलेंस शीट देखो, कुछ बांटने वाला आइटम तो नहीं है, तो यहाँ पे एक चीज़ है, वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व साठ हज़ार है, इसको डिस्ट्रीब्यूट करें, कैपिटल अकाउंट पाँच प्लस चार नौ लाख, कैपिटल अकाउंट लिखो <clears throat> बाई बैलेंस बीडी पाँच लाख चार लाख, वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व साठ हज़ार है, ओल्ड रेशियो में बांटना है thirty six thousand twenty four thousand. हमने सारा क्वेश्चन कर लिया, बांटने वाला आइटम कर लिया, ओपनिंग बैलेंस लिख लिया, एंट्रीज हमने सारी कर ली। अब हम टोटलिंग करेंगे, देखते हैं बैलेंसिंग फिगर किधर आता है। तो सबसे पहले संजना की अगर हम बात करें, <clears throat> संजना की बात करें तो ये साइड ज़्यादा बड़ी है संजना की, कितनी है, पाँच, five thirty six thousand plus sixty, five ninety six, five lakh ninety six thousand. और यहाँ पे जो है ये कम है, तो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड जो अमाउंट है वो संजना अपने घर लेकर जाएगी टू बैंक, ये विड्रॉ करेगी संजना, ठीक है। और अगर हम इसका देखें, तीन तीन, ये साइड ज़्यादा बड़ी है, तीन लाख तीन छः, छः अस्सी, सिक्स एटी, सिक्स एटी, सिक्स लाख एटी। तो ये घर से लेकर, आलोक घर से लेके आएगा पैसे। सिक्स एटी है, minus forty, minus twenty four thousand, minus four lakh, two lakh sixteen thousand, ये घर से लेकर आएगा। अब बताओ पैसा लेकर आएगा तो क्या लिखोगे आप? बाय बैंक। ये घर से लेकर आएगा, ये घर को लेकर जाएगा। तो इस तरीके से क्लास आपका कैपिटल अकाउंट बन गया। बैलेंस शीट भी सिखा देता हूँ, आता नहीं है कम चांस है, बट मैं सिखा देता हूँ तुमको, ठीक है। अब जरा बैलेंस शीट पे आ जाओ, बैलेंस शीट ऑफ न्यू फर्म। तो तुम जब भी बैलेंस शीट बनाओगे पहले पुरानी बैलेंस शीट देखोगे और रीवैल्यूएशन देखोगे तब बनाओगे बैलेंस शीट। ध्यान रखना, बैलेंस शीट बनाने के लिए तुम्हें क्या क्या चाहिए? Old balance sheet plus revaluation account, तुमको ये दोनों चीजें चाहिए तब तुम बैलेंस शीट बनाओगे। दोनों चीजें तुम्हें चाहिए तब तुम बैलेंस शीट बनाओगे, नई बैलेंस शीट। तो देखते हैं, सबसे पहला क्रेडिटर्स सिक्सटी थाउजेंड। अच्छा, क्रेडिटर्स में कोई चेंज नहीं था, क्रेडिटर्स पहले भी सिक्सटी थाउजेंड था, अभी भी क्रेडिटर सिक्सटी थाउजेंड का है, उसमें कोई चेंज नहीं है, ना कुछ बढ़ा है ना कुछ घटा है। नई बैलेंस शीट में जो बढ़ गया वो कितने से बढ़ गया और जो घट गया वो कितने से घट गया, हम ये सारी चीजें लिखते हैं, बट इसमें कोई भी चेंज ऐसा नहीं है, ना कुछ बढ़ रहा है ना कुछ घट रहा है। इसके बाद वर्कमैन कॉम्पनसेशन फंड, जो चीज़ पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट हो गया वो दोबारा कभी नहीं आएगी, वो तो बढ़ गया, खत्म हो गया। अरे बात कैपिटल अकाउंट की तुमने इतनी मेहनत से कैपिटल अकाउंट बनाया है, संजना, आलोक और तीसरा पार्टनर भी है कोई, तो कितना कैपिटल अकाउंट का आंसर आ रहा है तुम्हारा? फाइव फोर्टी, थ्री सिक्सटी और थ्री लाख। फाइव फोर्टी निधि है, फाइव फोर्टी, थ्री सिक्सटी, फाइव फोर्टी, सॉरी ये रहा फाइव फोर्टी, थ्री सिक्सटी, थ्री लाख, डन। तो हमने, तुम देखोगे इधर साइड की सारी चीज़ें हमने कर ली, उधर कैश है वन सिक्सटी सिक्स, तो कैश लिखते हैं, कैश असर साइड कैश वन सिक्सटी सिक्स। अब सुनो ध्यान समझना, नया पार्टनर जो कैपिटल ला रहा है आप वो भी लिखो, और नया पार्टनर जो गुडविल लेके आ रहा है, कितना गुडविल, एक लाख गुडविल ला रहा था नया पार्टनर, वो भी लिखो। भाई कैश नया पार्टनर जो कैपिटल ला रहा है उसमें भी तो कैश टू कैपिटल एंट्री होगी, जो गुडविल ला रहा है वो भी तो cash to premium for goodwill entry होगी, तो उसको भी तो यहाँ रिकॉर्ड करेंगे ना, बैलेंस तो अभी भी बढ़ रहा है। तो one lakh sixty six thousand plus four, ये आ गया five lakh sixty six thousand, five lakh sixty six thousand ये हो गया कैश का बैलेंस। नया पार्टनर जो कैपिटल ला रहा है, गुडविल ला रहा है, वो भी हमने यहीं ऐड कर दिया।
अच्छा इसका डेटर्स है 146, कोई चेंज है डेटर्स में? कोई चेंज नहीं है। 144 पूरा लिख दो यहाँ पे जितना लिखा है, 144 बाहर लिखा है। स्टॉक 1.5 लाख का था, <clears throat> स्टॉक 1.5 लाख का था, बट कुछ चेंज है स्टॉक में। आप देखो स्टॉक 1.5 लाख का था लेकिन स्टॉक बढ़ गया 30,000 से, तो 180 लिखो स्टॉक को। 150 था, 30,000 से इंक्रीज हो गया, तभी तो रिवैल्यूएशन में क्रेडिट दे रखा है। स्टॉक बढ़ा है तभी तो रिवैल्यूएशन में क्रेडिट लिखा है, है ना। तो 180 हो गया। स्टॉक के बाद है इन्वेस्टमेंट, वो चला गया इन्वेस्टमेंट तो पार्टनर ले गया ना, तो हमको उसके दिखाने की जरूरत नहीं है, इन्वेस्टमेंट पार्टनर ले गया। फर्नीचर 3 लाख का है, फर्नीचर 3 लाख का है, फर्नीचर 3 लाख का है, लेकिन यहाँ देखो फर्नीचर 30,000 से कम हो गया है। अच्छा रिवैल्यूएशन गेन लॉस तो लिखा ही नहीं कैपिटल में, इसको टोटलिंग कर लो, एक मिस्टेक हो गई बेटा यहाँ पे। 40 30 70, इसकी टोटलिंग तो करी ही नहीं है अभी, ये 70 हो गया, 70 में से 30 गया, 40,000, इसकी टोटलिंग नहीं करी बेटा, इसको फटाफट लिख लो। To revaluation gain transfer to capital account of Sanjana और आलोक, और ये ओल्ड रेशियो में बटेगा, 3 रेशियो 2 है। ये देखो ये रह गया था, इसकी टोटलिंग करे बिना हमने कैपिटल अकाउंट बना दिया, थोड़ा सा फिगर में चेंज होगा देख लेना। 40,000 3 बाई 5, ये आ गया 24 माइनस 40,000, ये 16,000, तो ये रिवैल्यूएशन गेन है 24 16, ये भेज दो कैपिटल अकाउंट में बाई रिवैल्यूएशन गेन 24,000 और 16,000। ध्यान समझना, यहाँ 24 लिखते ही ये बढ़ जाएगा, 594 प्लस 24 618, सॉरी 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 596 प्लस 24 620, इसको ठीक करो, 6,20,000, छः लाख, अभी गलती हो जाती, 620, यहाँ भी 620 लिखो, 620 माइनस करेंगे 30, 540, ये 50 आ गया, ये 50, तो 50,000 रुपये घर लेके जाएगा, ठीक है। अच्छा अब इसकी बात करें तो ये टोटलिंग तो ठीक है, 680, तो 680 में से माइनस कर देंगे 40 और 16,000 और एक्स्ट्रा माइनस करना पड़ेगा, 2 लाख, तो ये 2.16 नहीं आएगा, ये 2 लाख आएगा। ठीक कर लो, बड़े मिस्टेक हो जाती। और ठीक है, अब, अब कोई दिक्कत नहीं, अब परफेक्ट है। गलती से ना, क्योंकि देखो अब कॉपी भी बनाते हैं ना तो एक पेज पे तीनों दिखता है, नोटबुक में बनाते हैं एक पेज पे तीनों दिखता है, तो सब साथ साथ। यहाँ पे क्या इतना आगे पीछे करना पड़ता है ना व्हाइट बोर्ड पे, ब्लैक बोर्ड पे, इससे दिक्कत हो जाती है। ठीक है, चलो अब आगे देखते हैं। हाँ, तो फर्नीचर था कितने का, देखो फर्नीचर हमारा कम हो गया था कितने से, 30,000 से कम हो गया था, और फर्नीचर था कितने का, 3 लाख का। तो फर्नीचर दिखा दो 270, फर्नीचर जो आएगा वो 270 का आएगा।
फर्नीचर दो लाख सत्तर हज़ार, तीस हज़ार से फर्नीचर कम हो गया था। हमने सारी चीज़ें क्लास लिख ली। अब कैश में हमें एक काम और करना है कैश के अंदर। अब ध्यान समझना, वैसे तो आपको यहाँ तक मैंने करा ही दिया है। कैश में एक काम और करना है, देखो क्या करना है, थोड़ा मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ। देखो adjustment of capital में कैश था वन लाख सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, नया पार्टनर एक लाख कैपिटल लेके आ रहा है, नया पार्टनर तीन लाख, एक लाख रुपए गुडविल और तीन लाख कैपिटल लेके आ रहा है, ठीक है। इतना कर दिया तुमने, ध्यान से मेरी बात सुनना, आप ध्यान समझना, ये हो गया। अब, अब ये जो टू बैंक लिखा है या टू कैश, कुछ भी समझ लो इसे, ऊपर कैश है तो इधर भी कैश ही लिख दो, और कैश या बैंक इकट्ठा भी लिख सकते हैं, कैश एंड बैंक करके लिख सकते हैं। तो संजना ने जो ये टू कैश है ये विड्रॉ है, ध्यान समझना, इसे पार्टनर अपने घर ले जाएगा। संजना पचास हजार रुपये लेकर जाएगी तो पचास हजार रुपये माइनस कर दो। संजना पचास हजार रुपये घर से यहाँ से लेके जाएगी फर्म से, पचास हजार माइनस कर दो। और जो इधर है ना, इधर बाई कैश है, ये ब्रिंग है, क्योंकि इस साइड जो देखो नया पार्टनर कैपिटल लेके आया तो वो भी आपने इसी साइड लिखा है। तो ये जो आलोक दो लाख रुपए लेके आएगा ये बाई कैश है, दो लाख लेके आएगा। तो कभी भी अगर टू है तो विड्रॉ है माइनस, ये लेके आएगा प्लस दो लाख आपका प्लस करना पड़ेगा, तो यहाँ प्लस कर दो दो लाख। अब देखोगे तुम्हारी बैलेंस शीट मैच हो जाएगी, one sixty six plus one lakh plus three lakh minus fifty plus two lakh, अगर सेवन लाख सिक्सटीन थाउजेंड प्लस कर दो one lakh forty four thousand plus one eighty plus two seventy, ये आ गया थर्टीन लाख टेन थाउजेंड। टोटलिंग आ गई थर्टीन लाख टेन थाउजेंड। अगर मैं इधर का देखूं आपको sixty thousand plus five forty plus six sixty, देखो थर्टीन लाख टेन थाउजेंड। एक चेक कर लो कुछ और छूट तो नहीं गया। डब्ल्यू सी आर आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया पूरा का पूरा। एक बार चेक करो कैपिटल अकाउंट का फिर से। कैपिटल अकाउंट की जो टोटलिंग है वो है five forty plus three sixty plus three lakh, twelve lakh. Capital account twelve lakh लिखा है यहाँ पे, चेक करो, five forty plus three sixty plus three, twelve lakh, ये सिक्सटी थाउजेंड। और तो कुछ नहीं है बैलेंस शीट में, एक बार चेक कर लेते हैं। क्रेडिटर सिक्सटी थाउजेंड का है, टेन ट्वेंटी इधर भी ठीक है, one sixty six, one lakh sixty six thousand. नया पार्टनर कैपिटल कितनी लेके आ रहा है, तीन लाख, गुडविल ला रहा है एक लाख और प्लस दो लाख एक चीज़ देखना जरा क्लास, यहाँ पे एक चीज़ और चेक करो, आप इसको देख लो, आपने जो गुडविल रिवैल्यूएशन गेन है आपने यहाँ लिख दिया इसको 16,000 और 24,000, तो टोटलिंग करो 680, 3 लाख, 3 लाख, सिक्स, सिक्स लाख सिक्सटी, सिक्स एट्टी, सिक्स एट्टी में से माइनस करेंगे 4 लाख, माइनस करेंगे 24,000, माइनस करेंगे 16,000, माइनस करेंगे 40, तो ये 2 लाख है, ये लेके आएगा तो ये प्लस हो जाएगा, और ये 50,000 आपने माइनस किया है तो यहाँ पे ऐसे ही किया है ना, स्टॉक 30,000 से बढ़ गया था, फर्नीचर 30 से कम हो गया था, तो यहाँ पे स्टॉक 30,000 से बढ़ा दिया 180, फर्नीचर 30,000 से कम कर दिया 270। ठीक है, ये देखते हैं 166 प्लस 1 लाख गुडविल का है और प्लस 3 लाख हो गया आपका कैपिटल का, एक और 3 ही है ना, मैं चेक कर लेता हूँ गुडविल और कैपिटल भी। निधि ब्रॉट, अ, 3 लाख एज अ कैपिटल, ठीक है, और जो गुडविल है वहाँ पे हमने निकाल लिया था 4 लाख वन बाई फोर, तो 1 लाख ही है। अच्छा हाँ, ये जो गुडविल को विड्रॉ किया ना 50,000 का आधा, तो वो भी आपको माइनस करना है। जो गुडविल विड्रॉ किया है 50,000 का, वो भी माइनस कर दोगे। 50,000 का विड्रॉ किया ना, आप कैपिटल अकाउंट चेक करो, यहाँ पे देखो टू कैश लिखा है, ये विड्रॉ किया है, तो भाई ये भी तो माइनस होगा ना कैश से, इसको माइनस नहीं किया था, जिसकी वजह से मिस्टेक हो रही थी, 50,000 का फर्क आ रहा था। तो यहाँ पे अब आपका आंसर चेक कर लो, खत्म हो गया। अब 1,66,000, देखो तभी बैलेंस शीट पूछता नहीं क्योंकि बहुत बड़ा हो जाएगा और है देने इनको 6 नंबर ही, तो इसलिए वो फिर बहुत लेंदी हो जाएगा। 166,000 प्लस 4 लाख प्लस 2 लाख माइनस 1 लाख, तो ये आ गया 666, छः लाख छाछठ हज़ार, प्लस करोगे 1,44,000, प्लस करोगे 180, प्लस करोगे 270, इट्स 12,60,000। इधर साइड का भी आ रहा है 12,60,000, तो ये मैच हो गया। तो जब भी आप बैलेंस शीट बनाओगे तो आपको ये देखना पड़ेगा, अगर नया पार्टनर कैपिटल लेके आ रहा है तो आप यहाँ प्लस करोगे, नया पार्टनर गुडविल लेके आ रहा है आप यहाँ प्लस करोगे। बैलेंसिंग फिगर जो आपने निकाला है कैश में, ये जो balancing figure will be adjusted through cash है, ये जो भी बैलेंसिंग फिगर है इधर है अगर बाई साइड तो प्लस, टू साइड है तो माइनस, पहली चीज। दूसरी बात, अगर कुछ विड्रॉ किया है तो वो भी आप माइनस करोगे। इस क्वेश्चन में 50,000 गुडविल विड्रॉ किया था तो आप वो भी माइनस करोगे। मैं कैश अकाउंट नहीं बना रहा, अगर कैश अकाउंट बनाता तो भी 6,66,000 ही आता, बट उसकी जरूरत नहीं है, ऐसे ही आप कर दोगे। क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। बट जहाँ तक मेरी एक्सपेक्टेशन है कि बैलेंस शीट आपको नहीं पूछेगा, बट फिर भी मैंने आपके लिए करा दिया है, तो आप अपने आप से बैलेंस शीट की प्रैक्टिस जरूर कर लेना, कुछ कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेना बस। अच्छा सुनो मेरी बात, अब तुम्हें जो मुझे बताना है यहाँ सुनो। अगर क्वेश्चन कहता कि balancing figure will be adjusted through current account, अगर क्वेश्चन ऐसा कहता तो क्या करते? ये तो बैलेंसिंग फिगर कैश में एडजस्ट कर दिया, बट अगर क्वेश्चन कहता कि balancing figure adjusted through current account, तो यही balancing figure to current account के नाम से आ जाता।
यही बैलेंसिंग फिगर टू कैश की जगह टू करंट अकाउंट के नाम से आ जाता। अब मेरी बात ध्यान समझना, यह है संजना करंट अकाउंट और यह है आलोक करंट अकाउंट। इसका तो हमेशा मैच रहेगा नए पार्टनर का, वो कोई दिक्कत नहीं है। अब तुम करते क्या, अगर तुमने यहाँ कैश लिखा नहीं, तुमने यहाँ कैश लिखा नहीं तो ये प्लस माइनस का लफड़ा भी खत्म। जब तुमने कैश के नाम से ही नहीं लिखा, कैश आया गया ही नहीं, तो प्लस माइनस क्यों करोगे? तो सर अगर करंट अकाउंट लिखा तो क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले करंट अकाउंट लिख दोगे जो भी करंट अकाउंट है, और इसे बैलेंस शीट की सेम साइड उतार दोगे आप। मतलब संजना करंट अकाउंट पचास हजार आप ऐसे लिखोगे यहाँ पे, संजना करंट अकाउंट पचास हजार, यहाँ लिखोगे Alok current account, Alok current account दो लाख। ये काम आपको करना पड़ेगा, समझे बात को? तो अगर बैलेंसिंग फिगर कैश में है तो ला रहा है तो कैश में प्लस, ले जा रहा है तो कैश में माइनस, विड्रॉ कर रहा है तो बाई साइड है तो लेके आएगा, टू साइड तो विड्रॉ कर रहा है, ठीक है। तुम याद कैसे करोगे, नया पार्टनर कैपिटल लेके आता है वो भी बाई साइड, तो कोई भी पार्टनर पैसे लेके आएगा तो कैपिटल अकाउंट में बाई साइड, विड्रॉ करेगा तो कैपिटल अकाउंट में टू साइड। और दूसरी बात, अगर करंट अकाउंट होगा तो बैलेंसिंग फिगर करंट अकाउंट में और बैलेंस शीट की सेम साइड, मतलब ये डेबिट था तो ये लायबिलिटी में, वो क्रेडिट था तो ये असेट में। ये बात अपनी कॉपी में अच्छे से लिख लो, तसल्ली से लिख लो। और अब हम चलेंगे क्लास, केस वन तो हो गया हमारा, बस पंद्रह बीस मिनट और रुक जाओ, आपका खत्म हो जाएगा चैप्टर ये। अब हम आते हैं केस टू पे। अब केस टू हमें पता कैसे चलेगा क्या है केस टू, तो ये कहानी है केस टू की। केस टू में तुम्हें पहली बात, नए फर्म की कैपिटल दी हुई नहीं होगी। Here new firm capital is not given, तुम्हें नए फर्म की कैपिटल नहीं दी गई है। हियर न्यू, सॉरी नए पार्टनर की, new partners capital is not given, new partner bring proportionate capital, ऐसा लिखा रहेगा नया पार्टनर प्रोपोर्शनेट कैपिटल लेके आ रहा है, नए पार्टनर कैपिटल गिवन नहीं है, तो तुम्हें निकालना है वो, तुम्हारा पर्पज ही वही है, नए पार्टनर कैपिटल निकालो आप। तो तुम नए पार्टनर कैपिटल कैसे निकालोगे, उस क्वेश्चन में लिखा रहेगा new partner bring proportionate capital, new partner bring his share of capital, new partner bring one fourth capital in new firm, क्योंकि उसका शेयर वन फोर्थ है। ऐसी कोई भी भाषा लिखी हो, ऐसी कोई भी भाषा लिखी हो, ट्रीटमेंट तुमको सेम करना है। कैसे ट्रीटमेंट करना है जरा ध्यान से देखो। ये रहा हमारे पास क्वेश्चन, एक्स और वाई पार्टनर्स है, इनकी रेशियो थ्री रेशियो टू है। एक्स और वाई की जो कैपिटल आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट, सब कुछ करने के बाद, revaluation account, capital account, goodwill वगैरह डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, बांटने वाले आइटम्स बांट दिए, सब कुछ करने के बाद इनकी कैपिटल इतनी इतनी है, एक्चुअल कैपिटल, ठीक है। इन्होंने जेड को एडमिट किया और Who is to contribute proportionate capital. अच्छा, प्रोपोर्शनेट कैपिटल का मतलब क्या समझते हो? प्रोपोर्शनेट कैपिटल का मतलब ये होता है कि जितने भी जेड का कैपिटल बनता है फर्म में, जो उसका हिस्सा है, जो बनता है वो ले लेना। प्रोपोर्शनेट मतलब जो भी बनता है, जितना बनता है उतना आप दे देना, ठीक है। और 1/5 के लिए आ रहा है जो कि दोनों से बराबर बराबर ले रहा है, equally from X and Y. Calculate the capital, uh, bought by Z. आपको एंट्री पास करनी है। सुनो मेरी बात, ये केस 2 हो गया, तो पहले मैं केस 2 के स्टेप्स आपको बता देता हूँ, फिर हम लोग क्वेश्चन करेंगे ना। पहले केस 2 के स्टेप्स क्लियर कर लेते हैं, फिर हम क्वेश्चन करेंगे, है ना। हाँ, Step 2 के केस हमने लिखे नहीं है, तो Step 2 के केस हम लोग देख लेते हैं स्टेप्स। सबसे पहला, अच्छा इसका पर्पस क्या है वो भी लिख लो। केस 2 का जो पर्पस है अब वो भी लिख लो। टू कैलकुलेट, केस 2 का जो पर्पस है ना, to calculate new partner capital. Case 2 का पर्पस है कि हमें नए पार्टनर की कैपिटल को फाइंड आउट करना है। केस 2 के अंदर हमें नए पार्टनर की कैपिटल को फाइंड आउट करना है। तो करेंगे क्या हम, सबसे पहले टू बैलेंस सीडी ए का और बी का ऐड कर देंगे। दो, पूरा क्वेश्चन बिल्कुल नॉर्मल तरीके से करेंगे, पूरा का पूरा क्वेश्चन, और टू बैलेंस सीडी ए और बी का जोड़ देंगे। तो जो क्लोजिंग बैलेंस है ना ए और बी का, वो जोड़ देंगे। पूरा क्वेश्चन बिल्कुल नॉर्मल तरीके से रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे, कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे जीआर वगैरह को, गुडविल की एंट्री करेंगे, सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल करेंगे, सारी चीजें A to जेड नॉर्मल। जो क्लोजिंग बैलेंस आएगा ना दोनों पार्टनर का, वो यहाँ जोड़ देंगे। जो दोनों का क्लोजिंग पार्टनर आएगा वो यहाँ जोड़ देंगे, ठीक है। जो क्लोजिंग कैपिटल आएगा वो यहाँ पे जोड़ देंगे। दूसरा, find out, find out new partner capital. अब तुम्हें नए पार्टनर की कैपिटल को फाइंड, दूसरे स्टेप में ही हो जाएगा सारा काम, ठीक है। सबसे पहले दोनों की सीडी को जोड़ लिया, ठीक है, दोनों की capital combine capital of A and B से कहते हैं, क्या कहते हैं इसको, combine capital of A and B, combine capital of A and B. C R I, C R I, तो combine capital of A and B. और हमें सी की कैपिटल को फाइंड आउट करना है, तो कैसे करेंगे जरा ध्यान से समझना। पूरे फर्म की प्रॉफिट को मान लेंगे 1, पूरे फर्म की प्रॉफिट को क्या मान लेंगे 1, उसमें से नए पार्टनर का हिस्सा घटा देंगे 1/4, जो बचेगा वो 3/4 है। ये किसका है? अच्छा 1/4 क्यों घटाएंगे? क्योंकि सी का शेयर 1/4 है, ये क्वेश्चन में पक्का दिया रहेगा, ठीक है। तो इन दोनों की जो कैपिटल है वो combined capital of A B, इसको ना combined capital of A B ही लिखता हूँ सो that तुम समझ सको। Combined capital of A and B, 1 में से 1/4 नए पार्टनर घटा दिया तो ये 3/4। बेटा सुनो, ये जो कैपिटल है ये ए और बी की है, ये जो शेयर है ये भी ए और बी का है, इसको रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई कर दो तो ये पूरे फर्म की कैपिटल निकल कर आ जाएगी।
नए फर्म में पूरे फर्म की कितनी कैपिटल है, नए फर्म की, राइट। तो ये दोनों की कैपिटल, दोनों का शेयर, ध्यान सुनना, दोनों की कैपिटल, दोनों का शेयर, रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि हमने क्या पढ़ा था, जिसकी कैपिटल उसका शेयर, रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई करते हैं तो पूरे फर्म की कैपिटल आ जाती है। तो दोनों की कैपिटल है, ये दोनों का शेयर है, रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई करो पूरे फर्म की कैपिटल आ जाएगी। इनटू नए पार्टनर का हिस्सा कितना है, वन बाई फोर। अब तुम ये करोगे तो तुम्हारे पास न्यू पार्टनर कैपिटल आ जाएगी, न्यू पार्टनर कैपिटल, राइट। ये सॉल्व करोगे ऐसे तो तुम्हारे पास नए पार्टनर की कैपिटल निकल कर आ जाएगी। समझे बात को, कोई दिक्कत परेशानी यहाँ तक? तो ये हो गया class adjustment of capital case number 2। अब हम इसी चीज को, क्वेश्चन को अब सॉल्व करके देखेंगे। आप नोट कर लेना है, आप वीडियो पॉज करके लिख लो एक बार। इसी क्वेश्चन करते हैं। देखो सुनो, सबसे पहले हम क्या करेंगे, combine capital of A and B. But बताओ कितना है, 80 और 60। अच्छा एक्स एंड वाई है, एक्स और वाई लिख लो, ठीक है, 1,40,000, ठीक है। अच्छा पूरे फर्म की प्रॉफिट 1 है, नया पार्टनर वन बाई फोर के लिए है, तो ये फोर बाई फाइव। ये फोर, ध्यान से समझ लो, बहुत ही सिंपल है, यहाँ और सिंपल हो गया। ये फोर बाई फाइव किसका है, एक्स एंड वाई का। ये जो कैपिटल है किसका है, एक्स एंड वाई का। तो दोनों की कैपिटल दोनों का शेयर, दोनों की कैपिटल दोनों का शेयर 1,40,000, ये फोर बाई फाइव है, फाइव बाई फोर, ये निकल के क्लास आएगा पूरे फर्म की कैपिटल। बट तुम साथ में ही वन बाई फाइव हमेशा साथ में ही कर देना, सो that यहाँ से कट के तुम्हारा नए पार्टनर का कैपिटल निकल कर आ जाएगा, जो कि बनेगा 35,000। यही तुम्हें कैलकुलेट करना था। रही बात एंट्री की, bank account debit to Z capital account 35,000, 35,000, bank account debit to Z capital account 35,000, 35,000। समझे बात को? इस तरीके से आपको करना है पूरा का पूरा काम क्वेश्चन में, राइट। आई होप आपको समझ आ गया कि ये सेकंड केस सच कहूँ तो और आसान है। और अभी हम फुल फ्लेज क्वेश्चन बनाएंगे पूरा 6 नंबर का, उसमें देखेंगे इसका एप्लीकेशन, राइट। तो हमने क्या किया, दोनों कैपिटल को जोड़ दिया, दोनों कैपिटल इसमें दे रखी है दोनों को। ये 3 नंबर में सवाल पूछता है ऐसा, और अब जो है वो 6 नंबर में। ये दोनों का शेयर है, 1 में से नए पार्टनर का, नए फर्म का प्रॉफिट 1 है, नए पार्टनर का वन बाई फाइव, तो बचेगा फोर बाई फाइव, उल्टा कर देना फाइव बाई फोर, फिर इंटू वन बाई फाइव, ये आपका आ जाएगा आपका कितना, 35,000। एक और बड़ा क्वेश्चन, फुल फ्लेज क्वेश्चन करके देखते हैं। <clears throat> कौन कौन पार्टनर है, रो-, रमन और रोहित पार्टनर है, इनकी रेशियो टू रेशियो वन, थर्टी फर्स्ट मार्च एटीन की इनकी क्लास पूरी की पूरी बैलेंस शीट है।
कैपिटल दे रखा है, वर्कमैन कॉम्पनसेशन फंड दे रखा है, क्रेडिटर दे रखा है, इधर साइड कुछ भी नहीं है, ये बढ़ जाएगा। On the above date Saloni admitted for one two fifth of his, अच्छा Raman surrender two fifth of his share and Rohit surrender one fifth of his share. तो भैया अब हमें नई रेशियो भी निकालनी पड़ेगी, एक काम करते हैं नई रेशियो भी निकाल लेते हैं अच्छे से, ये थोड़ा स्पेस बना लेते हैं। अच्छा नई रेशियो नहीं तो कम से कम सेक्रीफाइसिंग रेशियो तो निकालना पड़ेगा ना, कौन कितना सेक्रीफाइस कर रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन सॉल्यूशन, देखो कौन कौन पार्टनर्स हैं और एक फॉर्मेट बनाओ सबसे पहले रीवैल्यूएशन अकाउंट का और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का। Revaluation partners capital account, Saloni नई पार्टनर है, रमन रोहित सलोनी, रमन रोहित सलोनी। रीवैल्यूएशन कैपिटल अकाउंट यही बनाना है बस, इसमें और तो कुछ मांगा नहीं है। रमन रोहित सलोनी, ठीक है, ओके। रमन रमन रोहित सलोनी, टू रेशियो वन है रमन रोहित का, टू रेशियो वन, और सलोनी का है, <clears throat> सलोनी क्या है, Raman surrender two fifth of his share, तो रमन अपने हिस्से का टू फिफ्थ शेयर सरेंडर करता है। मैंने केस कराई दी सरेंडर केस आपको। Raman two fifth of his share, तो रमन का हिस्सा है उसका टू फिफ्थ इतना दे रहा है सलोनी को। Rohit one fifth of his share in favour of Saloni, Rohit one fifth दे रहा है, Rohit one fifth in favour, तो फोर रेशियो वन, दोनों का डिनोमिनेटर देखो बराबर है, तो फोर रेशियो वन आ गया आपके सेक्रीफाइस रेशियो। न्यू रेशियो निकालने का लफड़ा ही नहीं है और ये एग्जामिनेशन में बिल्कुल एक्सेप्टेबल है, बिल्कुल चलेगा, आपके नंबर नहीं कटेंगे। इसी तरीके से नई रेशियो को जरूरत ही नहीं है इसमें, तो हम क्यों निकालें नई रेशियो, ऐसे ही हमारा क्वेश्चन हो जाएगा, हमें कोई नई नई रेशियो की जरूरत ही नहीं है। निकल गया सेक्रीफाइसिंग रेशियो, ठीक है, पहला पॉइंट हमारा हो गया। Plant and machinery reduce by thirty five thousand, furniture and fixture reduce to, अब यहाँ पे देखो plant and machinery reduce by thirty five, plant and machinery thirty five thousand से कम हो गया, टू प्लांट एंड मशीनरी, नुकसान रिवैल्यूएशन में डेबिट, और furniture and fixture reduce to fifty eight thousand five hundred. भाई फर्नीचर एंड फिक्सचर था कितने का, सिक्सटी फाइव थाउजेंड का था, और कोई सिक्सटी फाइव थाउजेंड की चीज़ अगर घट के फिफ्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो जाए तो छः हज़ार पाँच सौ से घटा है वो, छः हज़ार पाँच सौ से। टू प्लांट एंड मशीनरी है और फिफ्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और ये क्या था, furniture and fixture, furniture and fixture Furniture and fixtures 6500। समझ गए बात को? तो दोनों चीज़ें घटी हैं, तो दोनों चीज़ों को आप लोगों ने रीवैल्यूएशन में डेबिट साइड दिखा दिया, ठीक है जी। अब उसके बाद provision for bad and doubtful debts will increase by 3000। Provision for doubtful debt 3000 से बढ़ गया, तो ये भी नुकसान हो गया। To provision for doubtful debts 3000 का ये भी नुकसान हो गया। और हाँ, बच्चों को लगता है sir provision for doubtful debt के अलग अलग केसेस वीडियोस आएगी, डोंट वरी, जिसमें सारे प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट केसेस होंगे, वो सारा क्लियर करा दूंगा, टेंशन ना लो। 16,000 रुपये वर्कर का नुकसान हो गया। मेरी बात ध्यान समझना, मैंने डब्ल्यू सी आर के सारे केसेस करा रखे हैं आपको। आपने वर्कर के लिए जोड़ा कितना है? 40। 16,000 का आपका नुकसान हो गया, तो अभी भी 24,000 आपका ओल्ड रेशियो में बढ़ जाएगा। आप यहाँ पे बांटोगे by W C R by workman compensation reserve. 40 में से 16,000 का नुकसान हुआ है, तो 16,000 तो नुकसान हो ही गया, वो नई बैलेंस शीट में आएगा क्लेम। जो 24,000 है उसको हम टू रेशियो वन में बांटेंगे तो आएगा सोलह हज़ार, सॉरी सोलह हज़ार और आठ हज़ार, सोलह हज़ार और आठ हज़ार, ये आएगा 16,000 और 8,000। बात समझ आ गई? ठीक है। डब्ल्यू सी आर हमारा हो गया, वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व, इसका ट्रीटमेंट भी हो गया। और, और पॉइंट देखते हैं। हाँ, कहते हैं कि a liability of 2500 including creditors not likely to arise. 2500 रुपए क्रेडिटर्स की पेमेंट नहीं करनी है, तो फायदा हो गया, 2500 रुपए नहीं करनी पेमेंट बाई क्रेडिटर्स, कम हो गया, 2500 से क्रेडिटर्स कम हो गए, ठीक है। Saloni bring 42,000 her share of goodwill and proportionate capital. तो ये जो लाइन लिखी है इस बात से मुझे पता चल गया कि ये adjustment of capital क्वेश्चन है, हमें रिवैल्यूएशन कैपिटल अकाउंट बनाना है। तो 42,000 गुडविल लेके आ रही है, तो जैसे ही नया पार्टनर गुडविल लेकर आता है उसे हम बांट देते हैं premium for goodwill by premium for goodwill. तो 42,000 है और सेक्रीफाइसिंग रेशियो हमने निकाला था अभी फोर रेशियो वन, तो 42,000 है, four ratio one, eighty four hundred into four, तैंतीस हज़ार छः सौ। बयालीस हज़ार था तो तैंतीस छः सौ प्लस आठ चार सौ हो गया हमारा पूरा 42,000। समझ आ गई क्लास बात यहाँ तक? कोई डाउट, कोई दिक्कत परेशानी? तो ये हो गया क्लास हमारा <clears throat> पूरा का पूरा डन। अच्छा नेक्स्ट, इसके बाद, इसके बाद देखो जरा, यहाँ तक हमने सारा का सारा कर लिया, नया पार्टनर 40। अच्छा जो प्रोपोर्शनेट कैपिटल है वो हम करेंगे अभी, बट उससे पहले यहाँ देखो कुछ रह तो नहीं। कैपिटल अकाउंट लिखो 140 और 1 लाख, कैपिटल अकाउंट लिखो 140 और 1 लाख, 1,40,000 और 1 lakh capital account by balance BD.
बाय बैलेंस। अच्छा रीवैल्यूएशन अकाउंट टोटलिंग कर लो कहीं, ये भी पिछले क्वेश्चन इधर रहना जाए कहीं। तो ये हो गया तीन हज़ार, thirty five thousand, sixty five, it's forty four thousand five hundred, forty four. और घर पे प्लीज़ अपनी कैलकुलेशन अच्छी रखना आप, मतलब कैलकुलेटर घर पे मत यूज़ करो, नहीं तो एग्जामिनेशन में फिर लत लग जाएगी और तब आपको मिलेगा नहीं, दिक्कत होगी। Revaluation loss transfer to capital account of कौन कौन पार्टनर्स थे, Raman Rohit, ratio two ratio one, Raman Rohit, Raman Rohit two by three one by three, three से डिवाइड दोगे फोर्टीन और ट्वेंटी एट। अभी जो दोनों लॉस आ गया, रिवैल्यूएशन अकाउंट आपने बना लिया, दोनों जो लॉस आ गया उसे डेबिट साइड आप क्या करोगे, इस साइड बांट दोगे debit side, to revaluation loss twenty eight thousand और फोर्टीन थाउजेंड। समझे बात को, ट्वेंटी एट थाउजेंड और फोर्टीन थाउजेंड आपने इसको बांट दिया। क्लियर हो गई सारी बातें, डब्ल्यू सी आर हो चुका है, सारी चीज़ें हमने बिल्कुल कंप्लीट कर दी, रीवैल्यूएशन अकाउंट हो गया, उसका गेन लॉस लिख दिया। अब तुम्हें क्या करना है, अब तुम्हें क्या करना है, ये रह गया बस। देखो सलोनी में कुछ नहीं आया, सलोनी में कुछ नहीं आया, तुम टोटलिंग कर लो, इसमें कोई बैलेंसिंग फिगर मतलब ऐसा बचता नहीं है कितना कैश आया गया, तो ये और आसान लगता है मुझे। देखो इसका वन फोर्टी है, थर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड है, sixteen thousand, one lakh eighty nine thousand six hundred, one lakh eighty nine thousand six hundred, सीधा लिख दो टू बैलेंस सी डी। पूरा का पूरा क्वेश्चन बिल्कुल नॉर्मल तरीके से करना है, अभी तक पूरा क्वेश्चन बिल्कुल साधा सिंपल तरीके से। Minus twenty eight thousand, one lakh sixty one thousand six hundred. इसकी टोटलिंग देख लेते हैं, एक लाख सोलह हज़ार चार सौ, एक लाख सोलह हज़ार चार सौ माइनस करेंगे फोर्टीन थाउजेंड, एक लाख दो हज़ार चार सौ, ये दोनों का हो गया। ठीक है, अब तुम्हें working note calculation of Saloni, Saloni share of capital, Saloni की कैपिटल कैसे निकालेंगे ध्यान समझना। मैंने आपसे क्या कहा था, दोनों की सीडी को जोड़ दो, कंबाइन कैपिटल ऑफ इन दोनों की कंबाइंड कैपिटल, रमन और रोहित की, रमन एंड रोहित, रमन एंड रोहित, कितनी कंबाइंड कैपिटल है दोनों की? रमन की है एक लाख इकसठ हजार छः सौ, एक लाख दो हजार चार सौ, two sixty four, two lakh sixty four thousand combined share of Raman. अच्छा, पूरे फर्म की प्रॉफिट वन है और जो नया पार्टनर है, नया पार्टनर सलोनी है, सलोनी कितने के लिए आ रही है मुझे बताओ, सलोनी कितने के लिए आ रही है? हमने चेक करा था ना यहाँ पे, सलोनी कितने के लिए आ रही है? सलोनी को फोर बाई फिफ्टीन किससे मिला था? रमन से। रोहित से मिला था वन बाई फिफ्टीन, तो ये होगा फाइव अपॉन फिफ्टीन, कुल लगे वन थर्ड। तो यानी जो सलोनी है वो वन थर्ड शेयर के लिए आ रही है बिजनेस में, ध्यान रखना वन थर्ड के लिए, सलोनी वन थर्ड के लिए आ रही है बिजनेस में, तो one minus one by third, पूरे फर्म की प्रॉफिट वन माना, सलोनी का हिस्सा घटा दिया तो कितना बचा? टू थर्ड। अब तुम्हें सलोनी का कैपिटल निकालना है, कैसे निकालोगे? ये दोनों की कैपिटल है और ये दोनों का शेयर है, उल्टा कर देना, तो ये पूरे फर्म की कैपिटल निकल आई और इनटू सलोनी का एक साथ में कट जाता है, इसलिए मैंने कहा था वन लाख थर्टी टू, तो वन कैलकुलेशन आसान हो जाती है। तो one lakh thirty two thousand Saloni की कैपिटल है जो तुम्हें फाइंड आउट करनी थी। तो हमने क्या किया, पहले पूरा क्वेश्चन नॉर्मल किया, दोनों की सीडी निकाल ली, वन में से नए पार्टनर का हिस्सा घटाया, दोनों का रेशियो निकाल लिया, शेयर निकाल लिया, दोनों की सीडी दोनों का शेयर रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई कर दो और इनटू नए पार्टनर का हिस्सा एक साथ निकल आएगा, एक साथ ये आ गया आपका वन लाख थर्टी टू थाउजेंड। कुछ लोग कैसे करते हैं, टू सिक्सटी फोर है, थ्री बाई टू कर दिया, वो कहते हैं सर जी हमारा थ्री नाइन्टी सिक्स आ गया, ये पूरे फर्म कैपिटल थ्री नाइन्टी सिक्स, थ्री नाइन्टी सिक्स में से दोनों की कैपिटल घटा दो टू सिक्सटी फोर, तो वन थर्टी टू इसकी बच जाती है। तो यार ऐसे भी कर सकते हो, मुझे सही नहीं लगता, मुझे ये एक ही लाइन में ख़त्म करो कहानी, कट जाता है और बहुत आसान रहता है, सिंपली सिंप्लीफाई हो जाता है, कैलकुलेशन आसान। तो वन थर्टी टू, तो नया पार्टनर कैपिटल लेके आएगा by bank, working note one thirty two, यही वन थर्टी टू आपका टू बैलेंस सी डी भी आ जाएगा, खत्म। तो केस टू मुझे ज़्यादा आसान लगता है बिकॉज केस टू में कोई बैलेंसिंग फिगर नहीं है, दो बार कुछ कैलकुलेट नहीं करना है, समझ रहे हो बात को, कुछ भी चीज़ दो बार कैलकुलेट नहीं करना है, एक ही बार में सारा कैलकुलेशन हो जाएगा। इसके लिए वर्किंग नोट आपने वन दिखा दिया यहाँ पे, वर्किंग नोट ये कैलकुलेशन हो गई।
ये है केस टू। अच्छा, कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा कह सकता है कि जो नया पार्टनर है वो 20% of combined capital of A and B, A और बी की जो भी कैपिटल है ना उसका 20% लेके आ रहा है। ए और बी जो कैपिटल है उसका 20% लेके आ रहा है, तो कंबाइंड कैपिटल तो पता ही है आपको कितना है, 264, उसका 20% निकाल दो, बात खत्म। कंबाइंड कैपिटल पता है आपको 264, उसका 20% निकाल दो, बात खत्म। इस तरीके से तो क्वेश्चन जो भी तुमको बोलेगा, प्रोपोर्शनेट ला रहा है तो ये हो गया, पूरे फॉर्म का वन बाई फोर ला रहा होता तो भी आप यही करते, है ना, और प्रोपोर्शनेट कैपिटल लेके आ रहा है तो भी आप यही कर रहे हो। तो जो लाइन कहेगा आप वही आपने करना है। तो इसके साथ क्लास ये क्वेश्चन खत्म हो गया। 6 नंबर में क्वेश्चन पूछा आता है। उम्मीद है मेरी मेहनत आपको दिख रही होगी, आप भी पढ़ाई कर रहे हो, मेरी नहीं दिख रही तो कोई बात नहीं, अपने घर वालों की मेहनत देखो कितनी मेहनत से वो वेट कर रहे हैं कि तुम्हारा रिजल्ट आए, तुम्हारा भी किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो और उनको प्राउड फील हो, उनके पैसे वेस्ट नहीं गए, उनके बच्चे का भविष्य बन रहा है, ये चीज़ फील हो। बाकी आप समझदार हो, बताने की जरूरत नहीं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना चैनल को अगर आपने नहीं किया है, और अगर आप सीयूईटी के बैच में इनरोल होना चाहते हो हमारे में तो सीयूईटी के बैच में इनरोल हो सकते हो। SPCC mobile application download करके वहाँ पे लाइव क्लासेस चलती हैं सीयूईटी की। Till then take care, bye bye, God bless you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ को शेयर करना अपने सारे के सारे दोस्तों में, सो दैट वन शॉट हर कोई अच्छे से कर ले। बाकी इको का भी बीएसटी का भी आने लग गया है, तो I think account eco BST तीनों में हम लोग बहुत अच्छा स्कोर कर सकेंगे। 300 में से 300 का हम पूरा टारगेट लेके चलेंगे, राइट। लास्ट ईयर आए भी थे बच्चों के 300 में से 300 तीनों सब्जेक्ट में मेरे, और इस बार भी आएंगे। ओके, चलो बाय।